गाइस current affairs funda में आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में हम May 1st week के सभी important MCQs एक साथ cover करने वाले हैं जो भी experience हमारे daily current affairs नहीं देख पाए हैं किसी कारण वस तो वो इस वीडियो से अपने May 1st week के सभी current affairs cover कर सकते हैं साथी जो experience हमारे daily current affairs देखते हैं तो वो इस वीडियो के तुरू अपने सभी current affairs को revise कर सकते हैं साथी guys इस session को सुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूंगा कि आप हमारी one year की membership avail कर सकते हैं जिसके अंतरकत आपको channel पर upload होने वाली current affairs video PDF format में मिल जाएगी इसके लिए आप 249 रूपीज पे कर सकते हैं और ये membership आपकी एक साल के लिए valid रहेगी इसमें आपको daily current affairs PDF weekly compilation जो होता है current affairs का वो PDF format में और monthly compilation भी PDF format में provide कराये जाएगा साथी जो भी topic wise videos हम बनाते हैं जैसे कि appointments, obituaries, days and themes, books and authors, committees तो ये सभी भी आपको PDF format में provide कराये जाती हैं तो membership पाने का link आपको इस video के first comment में मिल जाएगा कोई भी आपकी query हो, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो comment box में हमें जरूर लिखेगा तो चलिए फिर करते हैं सुरूबात इस video session की NCDEX के MD और CEO के रूप में किसे न्युक्त किया गया है options आपके सामने है और correct answer होगा option A अरुन रस्ते has been appointed as the MD and CEO of NCDEX NCDEX का मतलब है National Commodity and Derivatives Exchange तो इसके जो है ये MD and CEO बनाए गए है 5 साल के लिए साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए जो ये NCDEX है ये एक agricultural commodity exchange है और इसको जो है 23 अपरेल 2003 में as a public limited company incorporate किया गया था आपको बता दें कि जो ये NCDEX है इसको भी SEBI यानि Securities and Exchange Board of India ये regulate करता है SEBI जो है हमारे share market को regulate करता है ठीक है और ये NCDEX को भी regulate करता है ये आपको जानना चाहिए साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि NCDEX इसका headquarters मुंबई में है next question देखते है जिनका हाल ही में निदन हो गया वे पूर्व में क्या रह चुके है options आपके सामने है और correct answer होगा option A Soli Saurabji who passed away recently was the former attorney general तो friends COVID-19 के कारण इनका जो है निदन हो गया है और पद्वे भूशन से भी ये सम्मानित थे आपको बता दें कि ये केशवननन्दा भारती case ठीक है जो की constitution में जो basic structures दिये हैं उनको संद्रक्षन परदान करता है उससे related एक case है केशवननन्दा भारती case इन में भी friends ये Mr. Saurabji जो है involved रहे थे और BOMAI judgment जो की article 356 का misuse जो central government करती है state government को dismiss करके और president rule लगा के ठीक है तो उसके उससे related जो ये judgment था BOMAI judgment इससे भी ये related रहे है constitution से BOMAI judgment की से related है जो article 356 है यानि president rule है ठीक है उसके misuse से संबंदित है तो इस तरह के question भी पूछ ले जाते है साथ है आप को ये भी जानना चाहिए कि Mr. Saurabji जो है ये 1989 में attorney general बने थे पहली बार उसके बाद भी 1998 से 2004 के बीच भी ये attorney general बने रहे 1997 में इन्हें United Nations special reporter for Nigeria ये select किया गया था ये appoint किया गया था यानि कि Nigeria से related जो भी cabinet meetings होती है उसकी report तयार करना ठीक है उसको बोलता है साथ ही आप को ये भी जानना चाहिए अगर हम attorney general की बात करें तो article 76 attorney general से related है ठीक है इसके appointment से related है साथ ही आप को ये भी जानना चाहिए सीधा सीधा question पूछा जाता है चार option दे दी जाते है कि भारत में highest law officer कोन है तो उसका answer होता है attorney general साथ ही आप को ये भी जानना चाहिए कि attorney general को appoint कोन करता है president करते हैं आगे बढ़ते हैं B.O.B. Financial Solutions Limited ने निमली खित में से किसके साथ मिलकर कौन QR की सुरुआत की options आपके सामने है और correct answer होगा option D So B.O.B. Financial Solutions Limited in partnership with Mastercard launched CONQR या कौन QR इसको बोल सकते हैं तो friends ये क्या है कौन QR क्या है ये Mastercard QR on card solution है यानि कि जो Mastercard है जो card होता है हमारा उसी पर QR code बना हुआ है तो इसके तहर जो भी small businesses हैं वो payments कर भी सकते हैं और payment receive कर भी सकते हैं साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो Mastercard है इसके CEO है Michael, Maybash और executive chairman है Ajay Banga किस देश ने अपने Antrix station का पहला module launch किया है options आपके सामने है और correct answer होगा option B so China has launched the first module of its space station और friends इस module का नाम क्या है Tianhe यह आप याद रखेगा space station का इस first module का नाम है Tianhe और कहां से launch किया है इसको चाइना के Long March 5P rocket से launch किया है आपको बता दें कि चाइना जो है permanent अपना जो यह होता है international space station यह बनाने वाला है तो इसी की तैयारी कर रहा है और जो यह space station है इसका नाम होगा Tianheong space station यह इसका नाम इन्होंने रखा है heavenly palace और 2022 तक कह रहे हैं कि यह operational हो जाएगा तो दो चीजे हैं एक तो module Tianhe और दूसरा है space station Tianheong space station अच्छा friends यह international space station क्या होता है देखे यह एक large spacecraft होता है and it orbits around earth ठीक है और इसको आप इस तरह से कह सकते हैं कि एक घर की तरह होता है जहां astronauts रहते हैं ठीक है जब वे space में जाते हैं तो astronauts यहीं पर रहते हैं यही जो है एक science lab की तरह काम करती है जहापर यह अपने जो experiment होते हैं कर सकते हैं ठीक है इसको बोलता है International Space Station कई सारी countries को मिलकर बनाती है और यह जो है कई pieces में बनता है ठीक है और इन pieces को astronauts ही लेकर जाते हैं उपर अच्छा साथ है आप को भी जानना चाहिए कि जो यह China जो station बना रही है यह Soviet Union ने जो अपना station बनाया था मीर इसका नाम था इसी की तरह है और आपको बता दे जैसे कि मैंने आपको बताया International Space Station जो फिलहाल मौझूद है यह US, Russia, Canada, Europe और जापान से जापान ने मिलकर बनाया है और 2024 में यह रिटायर हो जाएगा इसकी सेवा समापत हो जाएगी ठीक है, China इसमें इंक्लूड नहीं है तो इसलिए China जो है अपना Space Station बना रहा है जिसका नाम है त्यांगोंग Space Station वर्ज 2021-22 के लिए केंदर सरकार दुआरा निर्धारित खाद्य अनाज उत्पादन लक्ष कितना है या क्या है, options आपके सामने है और correct answer होगा option C So, कितना लक्षे है 307.31 million tons तो government चाहती है कि 307.31 million tons का जो है food grain production हो 2021-22 के लिए यह इनोंने target रखा है और इसमें जो खरीफ season में कितना रखेंगे 151.43 million tons food grain का target रखा गया है और रवी season के लिए यानि winters के लिए 155.88 million tons ठीक है, इसका target रखा गया है इन दोनों के मिलाकर हो गया 307.31 million tons साथे आपको बता दें कि government ने ये भी कहा है कि अगर हम अगर हम last year के मुकाबले बात करें तो last year से 1.3% जादा हमने इस बार food grain production का target रखा हुआ है और friends आपको बता दें कि economic survey 2021 के अनुसार जो भारत में agriculture का जो share है GDP में भारत की GDP में ये 2019-20 में 17.8% था तो इससे बढ़कर अब ये 2020-21 में 19.9% हो गया है काफी important point है इसको आप note down जरूर कर लिजेगा क्योंकि economic survey के बारे में बता रहा है और साथे आपको ये भी जानना चाहिए जब agriculture की बात ही हो रही है तो union minister of agriculture and farmers welfare है नरेंदर सिंग तोमर और इस ministry में यानि ministry of agriculture and farmers welfare में दो minister of state से राज्यमंत्री है एक तो है परसोत्तम रूपाला और दूसरे है कैलाश चोधरी माइकल कॉलिंस इनका हाल ही में निदन हो गया का संबंद किस अंतरिक्ष मिशन से था ओप्शन सापके सामने है और correct answer होगा option C तो माइकल कॉलिंस इनका संबंद Apollo 11 और Gemini 10 इन दोनों ही जो ये आपके अंतरिक्ष मिशन रहे हैं इनसे रहा है तो फ्रेंट्स Apollo 11 जो फ्लाइट थी इस मिशन को सफलता पुरवक चांद की सदा पर उतारने वाले माइकल कॉलिंस इनका नितन हो गया है और इनी की वज़े से जो आपके नील आमस्टोंग थे और बज आल्डरिन थे ये सुरक्सी चांद की सदा पर पहुँचे थे और वा ठीक है वैसे इस मॉड्यूल का नाम था जो कमांड मॉड्यूल इसका नाम था कॉलंबिया इसको यह लेकर गए थे यह फोटो तो आपने देखी होगी तो बीच में यह है माइकल कॉलिंस और फैंट्स यह दो बार इस पेस में जो है जो है फ्लाइ कर चुके है पहली बार इन्होंने किया था जैमिनी 10 ठीक है यह 1966 में इन्होंने किया था जैमिनी 10 यह एक स्पेस फ्लाइट थी उसके बाद फिर अपॉलो 11 कमांड मोड्यूल कोलंबिया यह किया था इन्होंने कि ट्राइफट और निमली खित्में से किसने आदिवासी विकास और रोजगार सर्जन की दिशा में एक साथ काम करने हैं तू एक समझोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये हैं ऑप्शन आपके सामने हैं औ और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी सो ट्राइफट एंड दे लिंक फंड हैव एंटर्ड इंटो मेंवरेंडम ऑफ अंडरस्टेंडिंग वर्क तोगेड़र तोड्स ट्राइबल डेवलप्मेंट एंड एंप्लोईमेंट जनरेशन तो फेंड्स ट्राइफट जो है ट्रा उसको जो है अच्छा किया जाए उनके लिए रोजगार के साधन बनाए जाए जो वो प्रोड्यूस करते हैं ठीक है जैसे वनों से जो वो प्रोड्यूस करते हैं जैसे लकडी से कुछ आर्ट क्राफ्ट बनाते हैं उन सब को एक अच्छा मार्केट प्रोवाइड कराए जा इसकी मदद की है ठीक है इसकी मदद ली है दे लिंक फंड तो आपको बता दे कि ट्राइफेड जो है इसकी इस्थापना अगस्थ 1987 में की गई थी ठीक है अंडर मल्टी स्टेट कोपरेटी सोसाइटी जैग 1984 अच्छा जो यह लिंक फंड है यह आपका हैटकॉर्टर से इसका चैनिवा शुटaglesर्लेंड में ठीक है ओर यह इसी तरगी जैसे पोवर्टी यह इलिमेरशन में अपना सहयोग करता है और क्लाइमेट चैन्स रिय्टेड जो है फंडिंग परवाइड कराता है जो भी उपाय हो सकते हैं हुष Wak का सबे से लंबा पैदल यातिन इलंबन पूल किस देश में खोला गया है ओप्शन्स आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन C so the world's longest pedestrian suspension bridge opened in Portugal ठीके फ्रेंट्स अच्छा और यह जो है 516 meters long है और इसका जो suspension है यह 175 meters का है और कहां पर है यह पोर्चुगाल के एरोव का टाउन में है और यह जो है पाईवा रिवर है यहां पर इसके दोनों banks को इसके दोनों को जोड़ता है पोर्चुगाल की अगर बात करें तो capital है लिस्वन और करन्सी है यूरो और यहां के प्रेजिडेंट है मार्चेलो रेबेलो डिसूजा और प्राइम मिनिस्टर है अंटोनियो कोस्टा कि बीएमल लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंद निदेशक के रूप में किसे चुना गया है ओप्शन्स आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी सो अमित बेनर जी हैस बिन सेलेक्टेड एस दा चेर्मेन एंड मैनेजिंग डिरेक्टर ओफ बीएमल लिमिटेड आपको बता दें कि बीएमल लिमिटेड जो है यह मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतरकत एक मिनी रत्न पियस्ट्यू है अच्छा इससे पहले जो सीमडी थे यह डी के होटा थे और 31 जनवरी को जो है रिटायर हो चुगे थे इसके बाद फिर एमवी राजा सेखर यह जो ह और अगर हम बीएमल की बात करें तो इसका हैड़कॉर्टर बेंगलूरू में है नेश्ट कोश्चन है मारे पास इस मार्किट के अनुसार फिसकल यह यह फाइनेंशल यह 22 में भारतिय अर्थ व्यूस्ता कितने प्रतिशत पड़ेगी ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट सब्सक्राइब और साथ ही आपको यह जानना चाहिए कि जो इस मार्किट लिमिटेड है यह एक अमेरिकन बिटिज इन्फोर्मेशन प्रोवाइडर है और कहां पर लोकेटेड है लंडन में लोकेटेड है यह सभी आप देख सकते हैं जो लेटेस्ट रेटिंग बताई गई की इस मार्किट ने 9.6 का है यह फिसकल यह 22 की बात हो रही है ठीक है इसमें नोमुरा भी है और यह है 11.5 के रेटिंग से 10.2 ठीक है इस तरह से दिया गया है मनोजदाज जिनका हाली में निदन हो गया किस भासा के प्रख्यात लिखकते आप्शन आपके सामने है और इनकी काफी फेमस मेमोर भी है चेजिंग दर रेनवो ग्रोइंग अप इन इंडियन विलेज जो किनोंने 2004 में लिखी थी इन्हें 2020 में पद्म भूशन से भी सम्मानित किया जा चुका है अरुन कुमार सिंग जिनका हाली में निदन हो गया किस राज्य के मुख्य सचीव थे ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर है ओप्शन ए तो यह सीटिंग चीफ सेकरेटरी थे और इनकी हाली में कोविड-19 के कारण जो है इनका निदन हो गया है और फ्रेंट्स आप सब भी अपना ध्यान रखा करें कोविड-19 की जो यह वेव चल रही है काफी खतरनाक है ठीक है घर से जब भी भार निकले तो आवश्या काम हो तब ही निकले क्योंकि देखी घर से भार तो निकलना ही पड़ता है क्योंकि काम कई सारे होते हैं ठीक है और लेकिन जो है अपनी से जाएं पहले आपने देखा होगा जब पिछले साल कोविड-19 हुआ ठीक है जब आके चल रहा है तो फ्रेंट्स इसलिए बहुत सतरक रहने की जुरूत है आप लोगों को और हम सबी को खैर यह कोश्चन देखते हैं तो बिहार के चीफ सेक्रेटर है अरुन कुमार सिंग इनका कोविड-19 के कारण नितन हो गया है इसी साल 27 फरवरी को इने चीफ सेक्रेट रहें निम लिखित में से किसने oxygen on wheels पहल सुरू की है options आपके सामने हैं और correct answer होगा option D so Mahindra logistics has rolled out oxygen on wheels initiative देखिए Mahindra logistics Mahindra group का part है और इसने oxygen production और इसके transportation का gap कम करने के लिए महराष्ट में oxygen on wheels initiative शुरू किया है इस initiative के तहत Mahindra trucks oxygen cylinders को hospitals और जो भी जरूरत मंद घर हैं वहाँ तक पहुचाएंगे friends इस नाम से देखिए और भी initiative जो हैं और भी राज्जों ने शुरू कियो हैं जैसे कि 36 गर ने oxygen on wheels ये launch किया हुआ है और पंजाब में भी पटियाला में oxygen on wheels इस तरह की service चलाई जा रही है ठीक है तो ये थोड़ा लग है क्योंकि ये एक company ने launch किया है ठीक है तो इसलिए आपके लिए काफी important है oxygen on wheels आगे बढ़ते हैं Aceware fintech services ने किस bank या बैंकों के साथ साज़ेदारी में Acemoney neobank launch किया है options आपके सामने है और correct answer होगा option D so friends Aceware fintech services has launched Acemoney neobank in partnership with Yesbank and ICICI bank आपको बता दें नियो बैंक को डिजिटल बैंक भी काते हैं ठीक है और इनके customer ये वो होते हैं जो कि tax से भी होते हैं यानि जिनको online काम करना पसंद होता है online transaction जिने पसंद होता है इस तरह के customers के लिए ये new bank जो है अपनी services provide कराते हैं तो इनकी कोई physical branch नहीं होती है ये अपनी जो भी financial services है ये mobile app या online platforms के तुरू ही provide कराते हैं जैसे कि money भी आपके doorstep पर provide कराते हैं money transfer, bill payment इस तरह की सुविधाएं, insurance सुविधाएं ये सभी आपको provide कराते हैं लेकिन इनकी कोई भी physical branch नहीं होती ठीक है friends केंदर सरकार द्वारा अगरिम रूप से राज्य आपदा परतिक्रिया कोश के लिए कितनी रासी जारी की गई है, options आपके सामने है और correct answer होगा option D so first installment of 8,873.6 crore rupees for state disaster response fund has been released in advance by the central government, friends काफी important question है ध्यान से देखिएगा, देखिए, department of expenditure जो की ministry of finance के अंतरगत काले करता है, इसने ministry of home affairs के recommendation पर state disaster response fund, ठीक है, इसके अंतरगत, इसने पहली installment राज्यों को जारी कर दी है, 2021 पाइस के लिए, अच्छा कितनी रासी है, यह 8,883.6 crore rupees जो है, states को आवंटित किये जाएंगे, अच्छा तो friends अभी हाँ पर लिखाए कि advance में, advance में क्यों किया है, क्योंकि generally जो यह first installment होती है, state disaster response fund के तहर्यों कि states को दी जाती है, यह जून महीने में दिय जाता है, लेकिन सिंस आपको पता है कि यहां पर महामारी जो चल रही है, इसकी वज़े से states को थोड़ा support मिल सके, इसलिए यह राशी advance में जारी कर दी गई है, और इसका 50% यानि कि 4,436.8 crore rupees जो states है, यह COVID-19 containment measures के लिए use कर सकते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, भारत सरक इसलिए राज्यों को पूंजी का त्वियाई के लिए कितनी राशी करोड में परदान करने का निर्ने किया है, काफी important question है friends, यह वाला भी और इससे पहले वाला भी, इसलिए मैंने इनको साथ में रखा है, ताकि आप easily इनको समझ सके, तो इसका सही answer होगा, option C, 15,000 crore rupees, so the government of India has decided to provide 15,000 crore rupees to states for capital expenditure, तो यह तो आपको question से ही पता चल रहा होगा, कि capital expenditure के लिए, यानि अगर हम इसको पढ़ें, तो वित्त मंत्राले ने राज्यों को पूंजी कत परियोज नाव पर खर्च करने के लिए, 50 वर्सों के लिए, ब्याज मुक्तरिन के रूप में, 15,000 crore rupees की अतरिक्त रकम दी है, तो में चीज क्या है, एक तो यह ब्याज मुक्तरिन है, और कितने सालों के लिए, 50 साल के लिए, किस लिए दिया है, capital projects के लिए, यानि कि पूंजी का परियोजनाओं के लिए, और किस के तहत दिया है, scheme of financial assistance to states for capital expenditure, इस scheme के तहत दिया है, 2021-22 financial year के लिए और friends, इसमें ये देखिए, तीन तरह से है, तीन पार्ट है इसके, पहला पार्ट ये है, तो first part में क्या है, जो north east states है, या फिर heel states है, इनको 2600 करोड रुपे दिये गए हैं, ठीक है, और इनके अलावा आप जो states बचते हैं, वो part 2 में आते हैं, इनने 1400 करोड रुपे दिये हैं, और part 3 में आते हैं, friends, देखे, states को जो है, प्रोट साहित क्या जा रहा है, कि जो भी state public sector enterprises है, तो इनके dis investment के लिए, या फिर जो infrastructure assets है, उनके recycling या monetization के लिए, ताकि राज्यों को बढ़ावा मिले, तो इसके लिए, जो part 3 है, इसमें 5000 करोड रुपे अवंटित किये गए ह SHWAS और AROG, यो जनाई सुरू की हैं, options आपके सामने हैं, और correct answer होगा, option C, so, SEBI launched SHWAS and AROG schemes for COVID preparedness, यह आप इसको कह सकते हैं, ठीक है, इसी तरह से पढ़ सकते हैं, इनकी full phone आगे देखेंगे, पहले तो जान लीजिए, SEBI, माफ कीजिएगा, friends, यह SID भी है यहापर, ठीक है, यह SID भी है, इसको आप सही कर लीजिएगा, माफी चाहूंगा, यहाँ पर option गलत लिख दिया गया है, SID भी है यह, यानि Small Industry Development Bank of India, अच्छा, अब देखिए, SID भी ने launch की हैं, दो scheme, पहला है SHWAS, यानि SID भी assistance to the healthcare sector in war against second wave of COVID-19, और दूसरा है, AROG, यानि SID भी assistance to MSMEs for recovery and organic growth during COVID-19 pandemic, ठीक है, तो दोनों ही क्या है, credit delivery scheme से, जानते हैं, इसके बारे में देखिए, आपको पता होगा, कि हमारे यहां जैसे supply की कमी हो रही है, कई चीजों की, ठीक है, जैसे oxygen concentrators हम बाहर से मगा रहे हैं, oxygen meters हो गया, essential trucks हो गया, तो इन सभी की manufacturing पढ़े इस तर पर सोब सके तो यह कौन करता है, MSME sector करता है, ठीक है, तो इनको जो हैं आपर funding provide कराये जाएगी, SIDB के दुआरा, तो कितने रुपे तक की, 2 करोड रुपे तक की funding MSME को provide कराये जाएगी, ताकि जो यह भी supply और production services हैं, यह सुचारो रूप से चल सके, और जैसी आप apply करते हैं, 48 घंटे क अंदर अंदर आपका जो यह रिन है, यह approve हो जाता है, और 4.50 से 6% per annum तक का interest rate के साथ यह लोन जो है provide कराये जा रहा है, 2 करोड रुपे तक का, SIDB की बात करें, तो इसका headquarters लखनाव में है, Chairman और MD है, Siva S. Raman, और established का भुगा था, इसकी स्थापना की गई थी 2 April 1990 को, तो य है, Chairman and MD, साथी friends, आप ये भी जान लीजे कि SIDB में किसके कितने shares हैं, देखिए, SIDB में सबस्यादा 16.73% state back of India के share है, उसके बाद 15.4% government of India के है, उसके बाद फिर LIC आ गया, नाबार्ड हो गया, और others आ गया, ठीक है, तो ये भी आपके लिए potential question है, किसके कितने shares SIDB में है, किस IIT ने nitrogen generator को oxygen generator में बदलने के लिए एक तकनीक का परदर्शन किया है, यानि उसका demonstration किया है, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option C, so IIT Bombay has demonstrated a technology for conversion of nitrogen generator to oxygen generator, और friends, ये जो इन्होंने demonstration किया है, और जो ये technique मनाई है, ये IIT Bombay ने Tata Consulting Engineers और SpanTech Engineers के साथ मिल कर की है, निम्रिखित में से कौन विस्व इस्तर पर सबसे मुल्यवान Bima brand के रूप में उबरा है, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option C, so Pingen Insurance, China has emerged as the most valuable insurance brand globally, ठीक है friends, और कितनी valuation है, 44 billion US dollar की valuation है इसकी, और अगर हम दूसरा point देखें तो ये important है, LIC, ठीक है, जो हमारा LIC है, ये third strongest और 10th most valuable insurance brand है globally, ये report किस ने जारी की है friends, London based, consultancy firm में एक brand finance इसके द्वारा जारी की गई है, तो पहले number पर कौन है, अगर हम valuation की बात करें, pink and insurance जो की चाइना का है, दोसे number का भी देखेंगे, तीसे number पर है, दसवे number पर है life insurance corporation, अगर हम most valuable insurance की बात करें, ये तीसे number पर ये strongest है, थर्ड strongest है, अभी देखेंगे इसको भी, ठीक है, और LIC की brand value इन्होंने का है कि increase हुई है, 6.8% से, अब कितना हो गई है, 8.65 billion US dollar की brand value हो गई है, अच्छा, और अब देखिए, इटली की जो ये, जो ये insurance company है, Porsche Italian है, ये जो है strongest insurance brand है, और दूसे number पर है, इस्पेन की, मैफ्री, और तीसे number पर है, इंडिया की LIC, तो LIC तीसरी strongest है, और 10th most valuable insurance brand है, ठीक है, तो ये दो चीज़े राख नखी है, और दो चीज़े और दूसरी क्या रख नहीं है, कि strongest कौन सा है, और most valuable कौन सा है, और साथी friends, इन्होंने ये भी कहा है, कि जो world की top 100 most valuable insurance brand है, तो इनकी जो total value है, ये 6% dip की है, ठीक है, और 2021 में ये 433 billion US dollar रह गई है, यहां से ये chart आप दे सकते हैं, इसका आप screenshot ले सकते हैं, ठीक है, यहां आप देख सकते हैं, कि pink and insurance china, ये सबसे पहले number पर है, अकर हम most valuable insurance brand की बात करें, और फिर यहां पर है, दस्वे number पर LIC, और ये है strongest insurance brand, तो पहले number पर ये है, इटली का, और फिर यहां पर अपना 30 नमबर पर है, अपना LIC, हाल ही में, खबरों में देखा गया, Lag B. Omer festival किस देश पे मनाया जाता है, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option A, so, Lag B. Omer festival, seen in the news, recently celebrated in Israel, देखे friends, यहां पर भगदड़ हो गई, ठीक है, और जिसके वज़े से, 44 लोग यहां पर, जो है, कुछ ले गए, और उनकी मृत्ति हो गई है, तो क्यों हुई है, यहां पर इस festival के दोरान यहां पर भीड़ जमा होई थी, इसराइल में, देखे, यह एक annual Jewish festival है, जो की Hebrew month of year, इसके तहत, इस दिन, इस time duration में यह मनाया जाता है, तो friends, यह जो celebration होता है, तो यह 49 डे का period का celebration होता है, और जिस दिन यह वाला festival होता है, लैग भी ओमेर, तो इसी दिन celebration करने को permission दी गई थी, यानि इसी दिन celebration करना, जो है, allow होता है, तो लोग जो है, अपने घरों से बाहर आए, है न, और यह लोग कहां पहुँचे, माउंट मेरोन के base पर, ठीक है, इसके तल पर यह लोग पहुचते हैं, हर साल करते हैं, यह जो पहुचते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक संत होई है, रभी सिमोन बार युचाई, तो इनको अपनी स्रद्धांजिरी देने के लिए, माउंट मेरोन के base पर यह पहुचे, और यह कि प्राइम मिस्टर है, बेंजमीन नेतनियाहू, करंसी है, निउशेकिल, पार्लेमेंट है, नेशेट, और इंटेलिजेंस एजनसी है, मोशाथ, विस्व टूना दिवस, किस दिन मनाया जाता है, ओप्शन साब के सामने है, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन सी, सो दो यूरोप 21 सेन्य अभ्यास, किस देश में सुरू किया गया, ओप्शन साब के सामने है, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन सी, डिफेंडर यूरोप 21 मिलिटरी एकसराइज, लॉंच्ट इन अल्बानिया, तो फ्रेंट्स, ये नेटो, जो है, इसने एक जोइन्ट मिलिटरी एकसराइज सुरू किया है, अल्बानिया में, जिसका नाम है, डिफेंडर यूरोप 21, ये एनुवल एकसराइज है, और यूएस आर्मी के द्वारा ये की जाती है, मल्टिनेशनल एकसराइज है, कई देश इसमें सामिल होते हैं, आपको बता दे, जब बात हो रही है, अमेरिकन कंट्रीज जो भी हैं, वो सभी इसकी मेंबर हैं, साथी इसके सेकरेटी जनरल है, जेन्स इस्टोल्टेनबर्क, और साथी फ्रेंड जब ये भी आद रखेगा, जो अल्बानिया है, इसी कैपिटल है, तिराना, और यहां की करंसी है, अल्बानियन लेक, इस कुश तो फ्रेंड्स इनका जो है, निदन हो गया है, कोवीट के कारण, ठीक है, तो याद रखेगा, नेसल इन्फोमेटिक्स सेंटर, इसके सीनियल टेकनिकल डिरेक्टर ये रहे थे, प्रकाश कुमार पंकज, रोनी गोवेंडर, जिनका हाली में निदन हो गया, वे एक परसिद क्या थे, तो फ्रेंड्स ये परसिद ओथर थे, इंडियन ओरीजिन ओथर थे, और इनकी जो है, साउथ अफरिका में इनका निदन हो गया है, तो इनका कोवीट की वज़े से नहीं हुआ है, एज रिलेटेड जो इसूज आ जाते है, उसके वज़े से इनका निदन हो गया ह याद रखेगा, ओथर हैं यह, मिस्टीन इंटरनेशनल में भारत का प्रतिनीरी तो कौन करेंगी, ओप्शन्स आपके सामने है, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन डी, सो फ्रेंड्स, जो राशी सारामपुरिया है, यह जो है, भारत को रिप्रेजेंट करेंगी, कहां पर मिस्टीन इंटरनेशनल में, तो ब्यूटी कॉंटेस्ट है, यह, यहाँ पर करेंगी, ठीक है, और आपको बता दे, कि जनवरी 2021 में, यह मिस्टीन डीवा, 2020, पीजेंट, यह इन्होंने जिता था, मिस्टीन इंडिया इंटरनेशनल, ठीक है, यह जो है, बनी थी, और अब यह, भारत को, इसमें, मिस्टीन इंटरनेशनल में, रिप्रेजेंट करेंगी, और फ्रेंट्स, यह भी आद रखेगा, कि, मिस्टीन डीवा, 2020, को ने, तेलंगाना किये, माना सा, वरान सी, ठीक है, यह, यह, फेमिना, मिस्टीन डीवा, 2020, है, पारुल देवीदास, जिनका हाली में निदन हो गया, वै किस राज्य की पहली मैला आईएस अधिकारी थी, ओप्शन आपके सामने है, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन ए, तो इनकी यह न्यूज बताई है, आसाम के चीफ मिनिस्टर सर्बनांदा सोनवाल ने, अच्छा फ्रेंट्स, यह, आप हेड् अरुल देबी दास, सकम टू कोविड नाइटीन, यह जो फ्रेंट्स वर्ड लिखा है, ठीक है, स-U-C-U-M-B-S, इसको बोलते हैं सकम, तो फ्रेंट्स इसका मतलब होता है, जब भी किसी बीमारी से, या फिर किसी इंजरी से, किसी की डैथ हो जाती है, तो यह शब्द यू अगर आप उसको उठा कर देखेंगे, तो उसमें भी यह वर्ड आपको कई बार मिल जाएगा, ठीक है, इसी तरह के अच्छा मैं आपको और एक्जामपल दिखाता हूँ, अगर आप डेली न्यूस पेपर पढ़ते हैं, तो उसमें तो आपको यह सब्द जो है, आजकल 412 patients succumb to COVID-19, यानि COVID-19 के कारण उनकी death हो गई है, कितने 412 patients की, यहाँ पर देखेंगे, no respite, 17 succumb, 518, test positive, यानि 518 तो positive पाए गए गए, और 17 COVID-19 के कारण इनकी मिरत्ती हो गई है, no respite, respite मतलब कोई राहत नहीं, यह आप देख सकते हैं, यहाँ पर अलगतर से यूज़ आए 17 year old, snatching victim, succumbs to his injuries, यानि उसको injuries हुई थी, ठीक है, जो वो अपना करामात कर रहा था, उसके वज़े से उसको injuries हुई, और वो injuries जो है, वो सेन नहीं कर पाया, और succumb to his injuries, यानि उसकी death हो गई, उस injury की वज़े से, अच्छा, अगर हम इसका antonym की बात करें, तो antonym हो जाएगा इसका survive, ठीक है, यहाँ पर हो जाता है, कि आप जो है, उसकी किसी कारणा आपकी, इसकी मेत्ती हो गई, किसी वेक्ति की, और इसका antonym हो जाएगा, survive यानि वो survive कर गया, ठीक है, और जो हमारा question था, यह याद रखेगा, पारुल देविदास, यह आसाम की पहली मैला I.S. officer और इनका जो है, नितन हो गया है, आगे बढ़ते हैं, कौन सा राजे, ड्रोन का उप्योग कर, COVID-19 टीको की डिलिवरी करेगा, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option C, so, तिलंगाना विल कंड़क्ट, experimental delivery of COVID-19 vaccines, using drones, जानते हैं इस question के बारे में, तो, Ministry of Civil Aviation, and Directorate General of Civil Aviation, तो इन् जो है, तिलंगाना गवर्मेंट को, ड्रोन यूज करने की इजाज़ती है, किसलिए दी है, तिलंगाना गवर्मेंट जो है, ये, ड्रोन की सायता से, COVID-19 vaccines की delivery करना चाता है, और इस परियोग के लिए, center ने इसे मंजूरी दी है, तिलंगाने की बात करें, friends, अगर, तो, इस Excellence Award, इसमें जो है, इनने नामित किया गया है, ठीक है, तिलंगाने की गवर्मेंट है, ये, तबिल सही, और साथी किसलिए नियूज में रही है, जो कि इनको, पुडूचरी की लेफ्टिन गवर्मेंट भी बनाया गया है, additional charge इनको दिया गया है, आगे बढ़ते हैं, किस रा 21,002 रुपीज, 51,000, तो आसिरवाद स्कीम, ये लो इंकम फैमिलीज की साधी कराने से रिलेटेड है, साथ ही ये स्कीम, 18 साल से उपर की मुस्लिम गर्ल्स, और सिड्डूल कास्ट, क्रिस्चन, बैकवर्ड क्लास, और एक्रोमिकली वीकर सेक्सन फैमिलीज, इनके साथ, इ गवर्णर है यहां के वीपी सिंग बदनौर, और चीफ मिलिस्टर है कैप्टन अमरिंदर सिंग, अचा पंजाब किस किस वज़े से हाल ही में न्यूज में राया है, तो यह जो हमारी मंतली पीडियेफ है, उससे मैंने स्क्रिन्शोट लिया है, तो देखे, पंजाब सीम ल इसको लॉंज किया है, और पंजाब गवर्मेंट ने मिशन लाल लकीर इसको भी एप्प्रूव किया है, तो यह सभी पंजाब गवर्मेंट से रिलेटेड है, और इटेटेल में हमने इनको पढ़ा हुआ है, ठीक है, अपने प्रिवेस सेशन में यहां पर आपके रिविज इस बार 2021 का WordPress Freedom Day है, जो कि 3 माई को celebrate किया जाता है, यह observe किया जाता है, ठीक है, इसका theme है, information as a public good, यहां भी आप देख सकते हैं, ठीक है, अच्छा, जब बात हो रही है WordPress Freedom Day की, तो आप यह भी जान लीजिए, कि WordPress Freedom Index जो है, इसमें इंडिया ने, इस बार का जो है, इसमें इं इंडिया की, ठीक है, और कहा भी गया है, one of the words, most dangerous countries आईए, जन्रलिस्ट के लिए, और अगर हम इसमें बात करें, सबसे अच्छी रैंक इसकी है, तो नौर्वे, उसके बाद Finland, फिर डेर्मार्क, और सबसे बोटम पर है, Eritrea, आगे बढ़ते हैं, किस मेंक के निदेशक गूप में फिर से नुक्त किया है, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option B, so the board of directors of Axis bank has approved the reappointment of Amitabh Chaudhary as its managing director and CEO for 3 years, ये जानना आपको जरूरी है, कितने साल के लिए, 3 साल के लिए, तो 1 जनवाई 2022 से 31 दिसमबर 2024 तक के लिए इनको नुक्त किया गया है, Axis bank का headquarters मॉमबई में है, भारत ने किस operation के तहट विभिन्न देशों से भारत में तरल medical oxygen से भरे cryogenic container के लिए 7 नौसेनिक जहाजों को तैनात किया है, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option D, Okay, so, India deployed 7 naval ships for shipment of liquid medical oxygen filled cryogenic containers from various countries to India under operation समुद्र से तु, Second, देख लेते हैं क्या चीज है, तो एक देखे, 7 Indian naval ships, एक तो INS कोलकाता, कोची, तलवार, ताबार, त्रीकंड, जलस्वा और एरावत, यह सभी अलग-अलग countries गई है, और महा से liquid medical oxygen filled cryogenic containers, इनको लाएंगी, और भारत में जो है, जो oxygen की supply की जो कमी हो रही है, उसको यहाँ पर provide कराएंगे, तो दूसरे country से oxygen इनमें लाई जा रही है, इन containers में, अच्छा है, container से cryogenic containers है, यह friends, term आपने कई बार सुनी होगी, ठीक है, science में, तो cryogenic का मतलब होता है, friends, minus 150 degree Celsius से absolute 0 के बीच में जो temperature होता है, ठीक है, कितना हुआ, minus 150 degree Celsius से absolute 0, absolute 0 कितना होता है, minus 273.15 degree Celsius, ठी minus 273.15 degree Celsius के बीच का जो temperature है, इसको बोलते है, cryogenic temperature, तो जो absolute 0 होता है, उससे कम, उससे और भी कम temperature नहीं हो सकता, यही जो है, आपकी maximum limit होती है, ठीक है, तो इतना cold होता है, तो यह जो cryogenic containers है, तो इस temperature में इनको लाया जाएगा, जो भी समान इसमें ला जाता है, ठीक है, अगर आप इसको बोल सकते है, Fahrenheit में बोले, तो minus 460, ठीक है, Fahrenheit और 0 Kelvin, ठीक है, तो Kelvin भी बता दिया, मैंने आपको Fahrenheit भी बता दिया है, और Celsius भी बता दिया है, साथ ही आपको इभी जानना चाहिए, कि Operation समुद्र से तू, यह तो Operation समुद्र से तू, Second है, Operation समुद्र से तू, यह साल 2020 मे नेवी द्वारा शुरू किया गया था, जिसमें की लगवक चार हजार इंडियन सिटीजन्स, जो की अलगलग कंट्रीज में फसे हुए थे, उनको वापस भारत लाया गया था, RBI के चोथे टिप्टी गवर्णर के रूप में किसे न्यूक्त किया गया है, Options आपके सामने है, और Correct आंसर होगा, Option B, तो इसके लिए हमने एक वीडियो भी बनाई थी कल, Shorts है ना, उसको भी देख लीजेगा, आच्छा, तो Reserve Bank of India के Executive Director है, ये टी रभी शंकर, इनको Reserve Bank of India के 4th टिप्टी गवर्णर के रूप में न्यूक्त किया गया है, कितने साल के लिए, 3 साल के लिए, आच्छा, और ये जो है, किसको रिप्लेस करेंगे, या सक्सीड करेंगे, BP करूंगो, ठीक है, तो ये रिटार हो गए हैं, इनको अभी ये, जो है, सक्सीड करे RBI के, आच्छा, आपको ये भी जानना चाहिए, कि Reserve Bank of India के मामलोगा संचालन, Central Board of Directors त्वारा किया जाता है, और इस बोर्ड को Government of India त्वारा अपॉइंट किया जाता है, और इसमें जो है, Reserve Bank of India के जो गवर्णर हैं, और जो अधिकतम 4 डिप्टी गवर्णर्स हैं, ये इस फुल टाइम, Official Directors के रूप में कार्य करते हैं, ये आप देख सकते हैं, और इसमें जो है, 10 यानि 10 Non-Official Directors होते हैं, जिने Government of India त्वारा नोमिनेट किया जाता है, साथी 4 Directors, 4 Local Boards से इसमें लिए जाते हैं, तो ये पुरा structure मैंने आपको बता दिया है, ठीक है, तो इसको खियान रखिएगा, आगे बढ़ते हैं, सत्यजीत, रे, फिल्म, और टेलिविजन संस्थान किस सहर में इस्तित है, आपके सामने है, और correct answer होगा, आप्शन C, सो ये कॉलकाता में है, देखें फ्रेंट्स, हैडलाइन तो यह है, कि सत्यजीत, रे, फिल्म, एंड सक्षियत नहीं रहे हैं, काफी जानीमानी सक्षियत रहे हैं, भारत रपने इनको मिला है, तो इनके बारे में जानना इसलिए जरूरी है, क्योंकि अब 2 मई 2021 को इनकी सोवी जैनती जो है, मनाई गई है, यानि बर्थ एनिवर्सरी मनाई गई है, ठीके बर्थ, सेंटिनरी, सेलेब्रेशन इनका सुरू हो गया है, दो मई को, क्योंकि जो इनका जन्म है, ये 2 मई 2021 को हुआ था, और 23 अप्रेल 1992 को इनका निधन हुआ था, इनकी डेथ हो गई थी, तो फ्रेंट से काफी जानीमानी हस्ती हैं, इसलिए एक्षियन लिया है, कुछ भी पूचा जा सकता ह कि एक्जाम में आप कभी भी अपने तरफ से एजम्शन ना बनाया करें कि इस तरह से नहीं पूचा जा सकता, सत्य जी तरह से पहले भी कई बार कॉच्छन्स पूचे जा चुके हैं, ठीक है, और इस बार तो और भी इंपोर्डन्ट है, क्योंकि जो इनकी 100th बर्थ एनिव फिल्म डिरेक्टर, स्क्रिप राइटर, डोक्यूमेंटरी फिल्म मेकर, ओथर, लिरिसिस्ट, मैगजीन एडिटर, इलुस्टेटर, कैलीग्राफर और म्यूजिक कंपोजर, यह सबी थे, आप देख सकते हैं कितने काभी वेक्तिये अपने केरियर में रहे हैं, अच्छा य इन की पहली फिल्म यह थी, पाथिर पंचाली, यह एकजाम में पूछा जाता है, ठीक है किस की फिल्म है, यह सत्य जीतरे ने डिरेक्ट की है, इसको याद रखेगा, दूसरी है अपारा जीतो, और तीसरी है दवर्ड ओफ अपू, तो इसको बोलते हैं, अपू किस भारते क्रिकेटर को नुक्त किया गया है, ओप्शन आपके सामने है, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन डी, ओके रविंद्र जड़ेजा, तो इसमें इतना ही जानने के लिए है, साथ ही आपको यह जानना चाहिए, कि अगर हम हाली के ब्रेंड अमबेस्टर की बात कर अमबेस्टर बनाए गया है, किस बैंक ने एक परतिस परदी दर पर बैंक को निर्बद दूर संचार से वाएं परदान करने के लिए भारत संचार निकम लिमिटेट के साथ एक सम्झोता ग्यापन पर हस्ताक्षर किये हैं, ओप्शन आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर कर आए कि इंडियन बैंक ने का आए BSNL को कि आप हमको जो है competitive rate पर telecom services provide करें, इंडियन बैंक के अगर बात करें तो MD & CEO है इसकी पदमजा चुंदुरू और headquarter से चेन नहीं तमिल नाडू में, देबू चोधरी जिनका हाली में निर्दन हो गया किस संगीत वाध्ययंत्र के परतिबातक थे, options आपके सामने है और correct answer हो का option A, काफी important question है और exam में आने के पुरे पुरे चांसे हैं, तो friends, noted सिधारिस्त, पंडित देबू चोधरी passes away due to corona infection, यह अब देखिए आपे passes away लिखा है ना, तो इसको आप लिख सकते थे, passes away due, इसको पूरा को replace कर सकते थे, succumbs, ठ उसका मतलब यह हो जाएगा कि जो है इसको जहल नहीं पाए, corona infection को और उसकी वज़े से इनका निदन हो गया, तो इस सितारवादक थे, और पद्व भूशन से भी यह संबानित रहे हैं, और सेनिया घराना से यह संबंदित थे, याद रखेगा सितारवादक थे, यह पंडि आपने देखा भी होगा इनको, टीवी सीरियल में भी और जो है इसमें, पिक्चर में भी देखा होगा, तो इनका भी जो है, हाली में निदन हो गया है, के वी आनन्द, जिनका हाली में निदन हो गया, किस फिल्म उद्योग से जुड़े हुए थे, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option B, के वी आनन्द, who passed recently, was associated with Tamil film industry, ये भी काफी बड़ा नाम है, Tamil industry में, इनका, डिरेक्टर, सिनेमेटोग्राफर ये रही है, और COVID-19 की वज़े से, इनकी भी डैथ हो गई है, भारत में हाली में निदन, अंतरीम अमेरिकी दूद का नाम बताईए, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option D, so, Daniel Smith is interim US envoy to India, so, अमेरिका की प्रेज़ेंट, जो बिडेन ने, Daniel Smith को भारत में interim envoy के रूप में भीजा है, या न्युक्त किया है, ताकि, COVID संकट के समय में, United States द्वारा, जो सहय हो गया, help भेजी जा रही है, उसका सही coordination हो सके, आपको बता दें, इस साल, 20 जन अमबेस्टर न्युक्त नहीं किये गए है, इसलिए इनको interim envoy बनाकर यहां बेजा गया है, नाम याद रखेगा, Daniel Smith, साथ ही आपको यह भी जानना चाहिए, कि भारत के अमबेस्टर कोन है, United States में, यह है, तरंजीत सिंग संदू, आगे बढ़ते हैं, पुर्टगाल ग्राप P, किसने जीता है, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option C, so, Lewis Hamilton won the Portuguese Grand Prix, तो friends, इन्होंने जीता है, Lewis Hamilton ने, और आपको जानना चाहिए, कि Lewis Hamilton, यह ब्रिटेन के हैं, और Mercedes के लिए, जो है, इसमें Formula 1 में participate करते हैं, अच्छा, अगर इस साल के अगर हम और Grand Prix की बात करें, तो, बहरीन GP जो है, यह Lewis Hamilton ने जीती है, और Emilia Romagna Grand Prix, यह जीती है, Max Verstappen ने, Max Verstappen जो है, यह Belgium के हैं, भारते रिजर बैंक ने अपने निर्देशों का पालन ना करने के लिए, किस बैंक पर 3 करोड का मौद्रिक जुर्माना लगाया है, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option C, So, the Reserve Bank of India has imposed a monetary penalty of rupees 3 करोड on ICICI bank for non-compliance with its directions, तो RBI ने इनको कहा था कि आपकी जो भी securities हैं, उनको एक category से दूसरी category में shift करने के लिए कहा गया था, तो ICICI bank ने जो है, उस निर्देश का पालन नहीं किया, उसी वज़े से RBI ने 3 करोड रुपे का जिर्माना इस पर लगाया है, अगर हम ICICI की बात करें, तो इसके MD and CEO है संदीब बक्षी headquarters मुंबई में है, साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि हाली में, ICICI bank ने एक अपने digital service लौंच ही है, जिसका नाम है merchant stack, तो ये काफी important है, और उमीद कीजेगा कि आगे जो आपका bank का exam आएगा, उसमें ये question, जो है, काफी chances है कि पूछा जाएगा कि किस bank ने launch किया है, आगे बढ़ते हैं, विस्व अस्थमा दिवस हर साल मई के किस दिन मनाया जाता है, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option C, so, word अस्थमा दे is observed every year on the first Tuesday of May, तो मई का जो पहला मंगलवार आता है, उस दिन ये विस्व अ अस्थमा दिवस मनाया जाता है, और इस बार 2021 में ये है, चार मई यानी आज के दिन, और आपको ये जानना चाहिए, कि अस्थमा ये तो आपको मालूम ही होगा कि respiratory disease होता है, ठीक है, और इसका इस बार theme क्या है, फ्रेंट 2021 में, uncovering asthma misconceptions, तो काफी important day और इसका theme है ये, इसको आप note down जरूट कर लीजेगा, Spanish Motorcycle Grand Prix, किसने जीता है, options आपके सामने है, और correct answer होगा, option B, तो Jack Miller ने जीता है, ये, Spanish Motorcycle Grand Prix, और ये जो है, जो Jack Peter Miller है, ये औस्टेलिया के हैं, ये भी आपको जानना चाहिए, next day मेर पास, 2020, UNESCO Guillermo Cano, WordPress Freedom Prize, किसने जीता है, तो इसका सही answer होगा, friends, option B, so, Maria Ressa, won 2021, UNESCO Guillermo Cano, WordPress Freedom Prize, देखे, जानते हैं, इसके बारे में, काफ़ी important question है, तो पहले तो आप ये जान लिए, कि जो ये, मारिया रेसा है, ये फिलिपिन्स की है, ठीक है, अच्छा, तो 25,000, US टोलर का ये प्राइज मिला है, इनको, ठीक है, और, जैसे कि नाम सी पता चल रहा है, प्रेस फ्रीडम के लिए, इन्होंने काम किया होगा, ठीक है, बिना डरे इन्होंने पत्रकारिता की होगी, इसी वज़े से इनको ये पुरुषकार मिला है, तो ये किस उप्लक्स में म हुई है, ये सरेमेनी यहाँ पर इनको दिया गया है, तो याद रखेगा, नामीबिया की कैपिटल भी याँ से आप याद कर लीजेगा, अच्छा जो ये प्राइस है, ये एक कोलंबिया की जर्नलिस्ट है, गलिरमो कैनो इसाजा, इनके नाम पर रखा गया है, तो इनको ज स्पैलिंग एक तो ये याद रखेगा, ठीक है, तो जो ये हैं, कोलंबिया की जर्नलिस्ट थे, इनकी हत्या करती गई थी, इनके ओफिस के सामने ही, क्योंकि ये बिना डरे, पत्रकारीता क्या करते थे, तो इनी के सम्मान में इस प्रुसकार को जो है, इस्टैबलिस किया गया था, और फेंड्स, इसी से आपका एक कॉश्चन ये भी बन जाता है, कि विंडॉब डिकलेरेशन एक इस संबंदित है, तो विंडॉब डिकलेरेशन ये प्रेस फ्रीडम से संबंदित है, और जो ये डिकलेरेशन है, ये 3 मई 1991 को अडॉप्ट किया गया था, इस सामने है, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन C, तो तंजानिया के डिप्लोमेट ये थे, इनका नाम है, मोसेस बीटस मुलूला, तो ये जो है, फर्स्ट फोरेंड डिप्लोमेट बन गए है, जिनकी भारत में कोविड-19 की विज़े से विर्त्यू हुई है, तंजानिया के थे ये, कॉर्डनल मोसेस बीटस मुलूला, तंजानिया की बात करें, तो कैपिटल है, डोडोमा, करंसी है, तंजानियन शिलिंग, प्रेसिडेंट है, सामिया सुलुहू, प्राइम मिनिस्टर है, कसीम मजालिवा, और फ्रेंट्स, हाली में आप याद रखेगा, ये जो तं मुगुफूली, इनकी हाली में इनकी भी निधन हो गया है, तिरंदाजी विश्व कप, स्टेज बन में, पुरुस और महिरा, व्यक्तिकत स्वर्ण पतक जीतने वाले पती-पत्नी, इनकी जोडी का आपको नाम बताना है कि किनोंने जीता है, दोनों ही हस्बेंड वाइफ ह ठीक है, तो उप्शन सापके सामने है, और करेक्ट आंसर होगा, उप्शन ए, तो अतनुदास और दीपी का कुमारी, दोनों ही तिरंदाज है, और इन दोनों ने जो है, आर्चरी वर्ड कप स्टेज वन में, जो इसमें इंडिविज्वल रिगर होता है, इसमें गोल्ड मे भाग ने भारत को 2.42 बिलियन डोलर की लागत के एक सोधे में किन 6 विमानों की प्रस्तावित बिकरी को मनजूरी दी है, काफी इंपोर्टन कोशन है, ओप्शन सापके सामने है, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन बी, और इस से पहले फ्रेंड्स, 2009 में भारत आठ इस तरह के एरकाफ ले चुका है, और उसके बाद 2016 में भी 4 एरकाफ ले चुका है, तो इसके अतरिक अब 6 P-8I मेरिटाइम पेट्रोल एरकाफ जो हैं भारत को दिये जाएंगे, तो इनकी खासियत यह एक तो यह लोंग रेंज, एणिस, इसरफिस, वारफेर करने में सक्च़म है, तो यह सब इसकी खासियत है, कभी कभी फ्रेंट्स कंट्री भी पूछ लेते हैं कि कौन सी कंट्री जो है इन एरक्राफ्ट को भारत को देगी तो उसमें चार उप्शन आ जाते हैं UK, इस्राइल, US या जापान तो उस दसा में आंसर होगा US खेर ये उप्शन देखते हैं किस देशने हाली में TPLF, OLF शीन क तो आतंकी समुख घोशित किया है, ओप्शन आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन डी, तो यूथोपिया है रिसेंट्टी डिक्लेरड TPLF, OLF शीन एज टेरर ग्रूप्स, तो TPLF का मतलब है टिग्रे पीपल्स लिबरेशन फ्रंट और दूसरा आपका ये सं गठन है, OLF शीन, तो इन दोनों को ही यूथोपिया कोव्मेंट ने टेरर एक्टिविटीज के चलते, टेरर ग्रूप्स या और्गनाजिशन डिक्लेर कर दिया है, फ्रेंड्स आपको ये जानना चाहिए कि टिग्रे रीजन, ये जो है यूथोपिया में है, और ये हाल ही म था, यूथोपियन आर्मी का कैम था, तो उस पर हमला हुआ, तो यूथोपियन गौवर्मेंट ने कहा है कि ये हमला जो है, टिग्रे रीजन में जो ये लोग रहते हैं, ठीक है, इन्होंने किया है, तो तब से जो है, काफी घमासान इनमें संगर्ण चला, आसपड़ोसी कं यूथोपिया में है, अगर आप जैसे PCS टाइप के एक्जाम के अगर तयारी कर रहे हैं, तो उस दसा में ये पूछ ले जाता है, बाकी नहीं पूछ जाएगा किसी एक्जाम में, ठीक है, जो हाई लेवल एक्जाम होते हैं, उन्हें पूछ ले जाता है, यूथोपिया के राष्टे जनता दल, राजत के पूर्व सांसद मुहमद सहाबुद्दीन, जिनकी हाली में COVID-19 से मृत्ती हो गई, इन्हें किस नाम से जाना जाता था, ओप्शन आपके सामने हैं, और करेक्ट आंसर होगा, ओप्शन D, सो मुहमद सहाबुद्दीन, फॉर्मर राष्टे ज जनता दल, MP in Bihar, who died of COVID-19 recently, was also infamously known as Sultan of Siwan, infamously, अगर यहाँ पर famously लिखा जाता, तो यानि कि परसिद्द थे, अच्छे कामों की वज़े से जाना जाता था, अब लग गया है, infamously, यानि कि गलत कामों की वज़े से उनकी पहचान बने वी थी, ठीक है, तो ये दोनों अंतर होता है, famously और infamously में, तो देख रहे हैं, सांसत थे, ठीक है, और फिर वही है न, जब आप गलत काम करते हैं, फिर आपकी दसा यह हो जाती है, कोड के चकर फिर लगाने पड़ते हैं, एक सांसत और कोड क्या चाहिए था, लेकिन जब आज में की बात ego पर आ जाती है, तो व पर या फिर लेडिस पर जो भी क्राइम होते हैं, जैसे रेप ही मान लीजिए, आदमी जोस जोस में गलत कदम उठा लेता है, लेकिन एक बार यह नहीं सोचता है, कि अगर मैं एक बार पकड़ा गया, उसके बाद पुरी जिंद की, जो है मेरी जेल के पीछे ही जाएगी, तो वो जो आप जो भी इस तरह के जो लोग होते हैं, मेंटिलिटी के, जो चार-पांच मिनट के इस एंजोयमेंट के चकर में, जो की आप, जिस पर की आपका हकी नहीं है, ठीक है, उस चकर में भूल जाते हैं, कि अगर मैं पकड़ा गया, तो पूरी जिंद की जो है, जेल बुद्दीन, ये फोर्मर एमपी थे, सिवान कॉंस्टिटूजन्सी बिहार से, ठीक है, और राष्टे जनतादल, और जनतादल में भी ये रह चुके हैं, तो इनको जो है, उम्रकैत की सजा दी गई थी, और ये तिहार जेल में थे, क्यों थे, क्योंकि दो भाई थे, सतीस और गिरीश रोशन, तो इन दोनों ने जो है, इनको मनी देने से मना कर दिया था, जो एक्स्टोर्शन मनी होती है, वो इनको देने से मना कर दिया था, तो उसी के चलते, इन दोनों भाईयों को, इनोंने, इनकी हत्या कर दी थी, अब इनका एक तीसरा भाई बिता राजीव ग्रोशन यही एक आई वेटनेस था ठीक है और जब ये इनके खिलाफ गवाई देने के लिए कोर्ट में जा रहा था तो उसी रास्ते में इनकी भी हत्या कर दी गई तो तीनों भाईयों को यहाँ पर मार दिया गया था यह काम किया एक सांसदने आगे बढ़ते हैं केंदर सरकार ने आई एफ सी आई में कितनी राशी इन्फ्यूस की है यह डाली है ओप्शन्स आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन बी सो टू हंड़ेट करोड जो है गोवर्मेंट ओफ इंडिया ने आई एफ सी तो इसी के साथ जो गोवर्मेंट होल्डिंग है इस आई एफ सी आई में यह अब 61.02 परसेंट से बढ़कर 63.08 परसेंट बढ़ गई है ठीक है और इस तरह का जो है गोवर्मेंट ओफ इंडिया ने कहा था बजट 2020-21 में कि हम 200 करोड इसमें डालेंगे तो वही जो है अब गोवर्मेंट इफ इंडिया ने उस चीज़ को फूरा कर दिया है किस कंपनी ने डिलिवरी स्टार्ट अप डेली जोई का अधिगरंड किया है ओप्शन सापके सामने है और और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी सो लैंसकार्ट है एक्वि हायर्ड डिलिवरी स्टार्ट अ एकिवि हायर्ड ठीका होता है एक होता है कि हायर्ड होता है अधेक्वि हॉड ह类ायर्ड का मतलब होता है जब आप किसी कमपनी को उसके प्रोड़क्ट आसर्विसेश की वजए म vaP. उसका अधिरेंट नहीं कर रहे हैं बलिकि जोसकी टीम है इतनी स्किलफुल इतनी टीलेंटेड आप उसकी टीम है कि आप वो टीम चाहते हैं अपने पास उस टीम से अपने प्रोडुक्ट बनवाना चाहते हैं थे leafy अपनी टैकनोलोजी जो है उसमें काम करना चाहते हैं आप यहां पर क्या होता है एक वी हाइड जब कोई कंपनी दूसरी कंपनी को एक वी हायड करती है तो उसका मतलब होता है कि दूसरी कंपनी के और उनसे आप जो है काम लेना चाते हैं तो यह मतलब होता है एक्विहार्ट का और इसी के चलते लैंस कार्ड जो है अपना एक न्यू टेक्नलोजी सेंटर भी खोलेगा हैदराबाद में और डेली जो है ये भी एक डेलिवरी स्टार्ट अप है ठीक है जो ये ग्रोसी वेगरा होता है इसको पहुंचाती है घरो तक हैदराबाद में ही इसका है हैटकॉर्टर भी और लेंस कार्ड की बात करें तो इसके CEO प्यूस बंसल है और हैटकॉर्टर न्यू डेली में है भारत में COVID-19 से लड़ने के लिए किसके दुआरा कोजीत ओपरेशन सुरू किया गया है ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन डी तो तो फाइट COVID-19 इन इंडिया ओपरेशन कोजीत इस लॉंच्ट बाइ दा इंडियन आम फोर्सेस इंडियन आम फोर्सेस ने जो ये ओपरेशन कोजीत लॉंच्ट किया है तो इसके तहद इंडियन आम फोर्सेस के तीनो विंग्स यानि आर्मी एर फोर्स और नेवी भारत में ओफसीजन सप्लाई आप उड़ती COVID-19 सेट अप करने और नागरिक प्रशाचन की सायता करेंगे अच्छा ये खबर दी है माधुरी कानित करने तो माधुरी कानित कर जो है ये लेटिनेंट जनरल है और फिलाल ये इंडियन आर्मी में जनरल ओफिसर के रूप में जो है सर्व कर रही है और फ्रेंट सबसे इंपोर्टेंट बात ये है कि ये तीसरी ऐसी महिला है इंडियन आर्म फोर्सेस में जिनको थ्री स्टार रैंक पर प्रमोट किया गया है इन से पहले पुनीता अरोडा और पदमः बंदोपाद दिया है इन दोनों को जो है थ्री स्टार रैंक पर प्रमोट किया जा चुका है तो ये आपके लिए काफी इंपोर्टेंट फेक्ट है इसको आप याद रखेगा आगे बढ़ते हैं इंडियन काउंसिल अफ मेडिकल रिसर्च भारत में उत्पादित होने वाली किस COVID-19 वैक्सीन की बिकरी के लिए रोयल्टी पुकतान प्राप्त करेगी ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन A तो जानते हैं क्या खबर है देखे फ्रेंट्स को वैक्सीन जो है आपको पता होगा कि भारत बायोटेक और इंडियन कांसिल ओफ मेडिकल रिसर्च इन दोनों के द्वारा जॉइंटली डेवलप की जा रही है तो अब इसमें क्या है कि जो भी इससे जो भी पुन्जी अरजित होगी इस वैक्सीन की सेल से तो उसका हिस्सा जो है इंडियन कांसिल ओफ मेडिकल रिसर्च को भी दिया जाएगा ठीक है फ्रेंट्स और आपको बता दें इसके तहट ये भी लिखा गया है कि जो भी ये वैक्सीन बॉक्सेज है इसमें ICMR नेसनल इस्टिटूट ओफ हविरोलोजी जो की पूने में है ये नाम भी प्रिंट होगा ठीक है अभी तक क्या है केवल भारत बायोटेक का नाम प्रिंट है लेकिन अब जो है ICMR नेसनल इस्टिटूट ओफ विरोलोजी इसका भी नाम इस पर प्रिंट रहेगा आपको बता दें कि ICMR के डिरेक्टर जेनरल है बलराम भारगवा ICMR भारत में बायो मेडिकल रिसर्ज के फॉर्मूलेशन कोडिनेशन एंड प्रोमोशन के लिए सरवच्च संस्थाने ये आपको जानना चाहिए आगे बढ़ते हैं भारतिय सेना ने हाल ही में किस राज्य में पहले हरित सोर उड़ जासे यंत्र का उद्खाटन किया है ओप्शन्स आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन C इंडियन आर्मी हैस रिसेंटली इनगरेटेट दफर्स्ट ग्रीन सोलर एनरजी प्लांट इन सिक्किम और फ्रेंट्स यह 56 किलोवल्ट एंपियर्स का है और इसमें जो टेक्नलोजी यूज़ की गई है वो वैनेडियम बेस्ट बैटरी टेक्नलोजी यूज़ की गई है नोर्थ सिक्किम में इसको इनगरेट किया गया है और इसको जो है आयटी मुंबई की सहायता से कम्प्लीट किया गया है ये भी आपको जानना चाहिए सिक्किम की अगर बात करें तो यहां के सियमें प्रेम सिंग, तमांग, गवर्णर है गंगा परशाद, कैपिटल है गैंग टॉक और फ्रेंट्स यहां पर जो फेमस फेस्टिवल्स हैं ये भी आपको जानने चाहिए लोसार, सोनम, लोसार, सगा, दवा भानुजेंती और इंद्र जात्रा ये फ्रेंट्स आपके लिए काफी इंपोर्टेंट है एक्जाम में पूछा गया एक दोबार सेसी में सगा दवा ठीक है, सिक्किम में है और साथे आपको ये जानना चाहिए सिक्किम जो है ये तीबत ओटोनोमस रीजन ओफ चाइना बुटान, वेस्ट बेंगॉल और नेपाल से बॉर्टर शेर करता है साथी 16 माई 1975 को इसे भारत में जो है 22 वे राज्ये के रूप में शामिल किया गया था और कंचन जंगा जो की इंडिया की हाइस्ट पीक है और वर्ड की थर्ड हाइस्ट माउंटेन है ये भी सिक्किम में है अच्छा फ्रेंड्स ये आप मैप देखे काफी इंपोर्टेंट है आपके लिए यह आप देख रहे हैं तो यहाँ पर सिक्किम है ठीक है और इस पार्ट में जो है वेस्ट बेंगोल है यहाँ पर तो यह जो आप देख रहे हैं यह पूरा पैसेज यह सिलीगुरी कोरिडोर कहलाता है ठीक है काफी important ये जो corridor है ये भारत के लिए है देखे मान लीजे अगर ये corridor ना हो ठीक है या फिर ये corridor आप block कर दीजे हाँ से इतना block कर दीजे अब ये जो पूरे north east के states हैं जो ये seven sisters हैं तो अब ये भारत से किस तरह से connect होंगे कोई भी जरिया नहीं है मतलब road के तो कोई जरिया ही नहीं है ठीक है connect होने का तो इसलिए ये काफी important है तो चाइना के साथ जो हमारा डोकलाम में जो issue चल रहा था यहां पर ठीक है वो इसी के वज़े से चल रहा था डोकलाम जो है ये भूटान से वैसे भूटान के रीजन में आता है तो चाइना है अपर जो है अपनी road बना रहा था उस road बनाने से क्या होता कि चाइना जो है काफी समीप आ गया था इस corridor के जो कि हमारे लिए आगे के लिए खत्रा हो सकता था मान लिए चाइना का तो कोई भुरोसा नहीं है ठीक है मान लिजे कुछ उसने aggression दिखाया होता और हमें कुछ time के लिए इसको बंद करना पड़ जाए तो हम इनसे कुछ connectivity नहीं रहेगी भारत की ठीक है तो इसलिए ये corridor भारत के लिए काफी important है इसकी safety security काफी important है भारत के लिए तो याद रखेगा इसको बोलते हैं चिकन स्नेक इसको बोला जाता है ठीक है आगे ये सिक्क्रिम है यहां पर और यहां पर यह वेस्ट बैंक ओल इधर आगे बढ़ते हैं IDBI bank 5 साल बाद मार्च 2021 में समापत हुए वित्य वर्स में profitable हुआ यानि मुनाफ़ा कमाया है आपको बताना है कि यह bank किसके नियंतर्ण में है options आपके सामने है और correct answer होगा option B so friends LIC के नियंतर्ण में है तो देखिए LIC controlled IDBI bank turned profitable in the fiscal ended in March 2021 after 5 years posting a net profit of rupees 1359 करोड for the year तो friends जो मार्च 2021 में जो fiscal समापत हुआ है इसमें 1369 करोड रुपेका इससे profit हुआ है और आपको बता दें कि 2019-20 में इसको 12887 करोड का loss हुआ था और जो हमारा पिछले साल का यह 2020-21 का जो हमारा last quarter रहा है इसमें इस बैंक ने 512 करोड रुपेका profit जो है दर्ज किया था बात करते हैं friends इस IDBI bank की यानि industrial development bank of India की तो यह Life Insurance Corporation of India यानि LIC की subsidiary है या आप इसको कह सकते हैं LIC की parent organization है और एक जुलाई 1964 को इसकी स्थापना की गई थी इसका headquarters मुंबई में है और IDBI bank के chairman है MR कुमार जो की LIC के chairman है ठीक है और जो TBI bank है इसके MD and CEO है राकेश शर्मा यह आपको जानना चाहिए न्यायमूर्ति सेवा निवरत PC पंथ को किस गैर समयधानीक निकाय के कारेकारी अध्यक्ष के रूप में न्यूक्त किया गया है options आपके सामने है और correct answer होगा option D so justice retired PC पंथ has been appointed as the acting chairperson of National Human Rights Commission तो President of India पहले पहली बात तो आपको जानना चाहिए किसके द्वारा पॉइंट किये गए है प्रेजिदेंट आफ इंडिया के द्वारा पॉइंट किये गए है जस्टिस प्रफुला चंद्र पंथ ठीक है उत्राखंड के हैं मेरे इस्टेट के हैं तो आपको यह जानना चाहिए कि यह भी तक जो है NHRC मतलब यही human rights commission जो है इसके member थे तो अब इनको कहा है कि आप जो है acting chair person के रूप में यहां कारे बाहर समा लिए अच्छा अगर हम बात करें national human rights commission की friends काफी important है तो आपको बता दे कि यह constitutional body नहीं है ठीक है constitutional body नहीं है मतलब इसका जो हमारा सम्विधान है उसके द्वारा setup नहीं किया गया है उसमें इसका उलेक नहीं मिलता है इसको जो है अच्छा अब यह जानिए कि जो यह chair person और members हैं इनको president द्वारा appoint किया जाता है किसकी recommendation पर जो six member committee होती है उसकी recommendation पर अब इस six member committee में कौन कौन होते हैं प्राइम minister होते हैं speaker of the log सबा होते हैं deputy chairman of the raja सबा होते हैं और leaders of the opposition in both houses of parliament यह होते हैं और central hope minister यह सब यह होते हैं और आपको बता देगी जो इसके chair person हैं और members हैं यह 3 साल के लिए जो हैं चुने जाते हैं या फिर 70 साल तक अगर इनकी age हो जाती है तो इन दोनों से पहले बार तो जो भी पहले जो पहले हो जाएगा अगर 3 साल इनको पहले हो जा रहे हैं लेकिन age 70 नहीं है तब भी retire हो जा ओलंपिक समीति के believe in sport अभियान के लिए athlete राज़ दूद के रूप में नामित किया गया है options आपके सामने है और correct answer होगा option C तो friends जो यह PV सिंदू है यह तो भारत की आपको पता है Michelle Lee तो यह जो है कनाडा की है ठीक है यह question में पूछा गया था तो इन दोनों को जो है believe in sport campaign इस यह दोनों I am badminton campaign इससे भी जड़ी हुई है यह campaign किसे लिए बैट मिंटन वर्ड फेडरेशन का यह campaign है I am badminton इससे भी यह दोनों जड़ी हुई है United Kingdom ने भारते कंपनियों द्वारा 1 billion pound के निवेश शोदो की घोशना की है जिसमें किस कंपनी ने 240 million pound का निवेश सामिल है जिसमें किस कंपनी से 240 million pound का निवेश शामिल है ठीक है फ्रेंट्स देखें तो इसका आंसर होगा option D Serum Institute of India समझते हैं इस question को क्या है देखें तो British government ने भारत के साथ एक investment deal को जो है finalize किया है ठीक है जिसमें की 1 billion pound यह जो GBP लिखा है ना friends इसकी full form होती है British pound sterling यह याद रखिएगा ठीक है British pound sterling इसका मतलब होता है तो 1 billion pound की एक investment deal जो है भारत के साथ sign की है जिसके तैट 600 jobs जो है ब्रिटेन में जो है generate होंगी और आपको बता दें कि Prime Minister Narendra Modi और Boris Johnson जो की United Kingdom के Prime Minister है इन दोनोंने हाली में एक virtual summit की है तो इसके तहते दोने roadmap 2030 इसको adopt किया है इसका मतलब इसका aim क्या रहा roadmap 2030 का कि जो इनकी bilateral ties है उसको अब जो है उचे उस्तर पर ले जाना यानि comprehensive strategic partnership में इसको तबदील कर देना तो याद रखेगा roadmap 2030 किस से रिलेट है इंडिया UK पुछा जा सकता है इंडिया UK या इंडिया US या इंडिया जापान या इंडिया चाहिना तो answer होगा इंडिया UK road map 2030 अच्छा और इसी के तायत इन दोनों प trade partnership इसको भी launch किया है यह friends काफी की टम से जो मैं आपको बता रहा हूं ना तो इनको आप याद रखेगा direct question पूछ ले जाते हैं अब जो यह enhanced trade partnership है इसका मकसद क्या है कि United Kingdom और इंडिया के बीच में जो trade है उसको 2030 तक double कर देना अच्छा और इसमें friend जैसे कि मैंने आपको question बताया था यह question बताया थे कि 1 billion pound की एक trade deal sign होई है तो इसके तहत जो भारत का serum institute of India है यह United Kingdom में 240 million pound की investment के साथ यहाँ पर अपना vaccine business जो है फैलाएगा ठीक है इसको spread करेगा ठीक है तो याद रखे है question हमारा यही था कि कौन सा institute ज investment करेगा तो answer होगा serum institute of India और friends जैसा कि मैंने आपको अभी इस question कि मैं आप आपने देखा होगा कि एक house बना हुआ था ठीक है तो वो downing street पर है ठीक है तो यह downing street पर यह है पूछ ले जाता है फ्रेंड से question कई बार पूछा गया है अब तो यह question पुराना हो गया है ठीक है पहले काफी पूछा जाता था अब भी जो MTS वाले exam होते हैं उन्हें पूछ ले जाते हैं सत्रणजी खिलाडी Magnus Carlson किस देश से हैं ओप्शन सापके सामने हैं और correct answer होगा option C तो यह Norway से हैं किस लिए news में है Magnus Carlson wins new in chess classic तो फ्रेंड जो यह Magnus Carlson है काफी अवल दरजे के जो हैं सत्रणज खिलाडी है तो इन्होंने new in chess classic rapid online title जो है जीता है ठीक है नॉर्वे के हैं य और वर्ड बिट चेस्ट चेंपियन यह हैं और मैंने फ्रेंड्स यह question इसलिए बनाया है Norway के नाम से क्योंकि इसी तरह से question पूछे जाते हैं exam में पूछा भी गया है खासकर इनसे क्योंकि जब सुरू सुरू में जब यह इस game में आये थे तो काफी इनका प्रदर्शन इतन क्योंकि पूछे गए हैं पहले भी आगे बढ़ते हैं माद वीपिया कोटा के माध्यम से क्वालिफाई करने के बाद बारत की कौन सी महिला जिमनास्ट टोक्यो ओलंपिक में भाग लेगी और आपका सही आंसर होगा इसमें ऑप्शन सी प्रम्नती नायक तो फ्रेंट्स कॉ तो अब यह जो हैं टोक्यो ओलंपिक में भाग लेने वाली हैं कॉंटिनेंटल कोटा के थ्रू जग मोहन मलोत राज इनका हाल ही में निदन हो गया किस राज्ये के पूर्व राज्येपाल थे ओप्शन्स आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन डी तो हैं तो काफी जो है पॉलिटिक्स में काफी बड़ा नाम था इनका जग महान जी का यूनियन मिनिस्टर भी रह चुके हैं और जो है यह फोर्मर सीविल सर्वेंट थे और जम्मु एंड कश्मीर और गोवा के गवर्नर थे साथी डैली के यह लेटेन गवर्नर भी रह चुक किया जा चुका था तो काफी इंपोर्डेंट कोशने फ्रेंट्स को की पर्सनेलिटी कुछ ऐसी है यह आगे बढ़ते हैं थिसारा परेरा जिन्होंने हाली में अंतराश्टे क्रिकेट से सन्यास्की खोशना की किस देश के लिए खेले ऑप्शन सापके सामने हैं और तक नहीं जरूरी नहीं है यह इसलिए प्रवाइड करा जाते हैं कि कोशन का एक जो है आप भी देखें तो एक एक लेए बन जाती है कोशन की है ना कि हाँ एक प्लेयर के बारे में डिसकस किया है तो उसके स्टैट्स भी आपर प्रवाइड करा दिये गए हैं ठीक है यह से भी रेयर कंडिशन में पूछ ले जाते हैं कभी निम लिकित में से कौन मॉटर वेपर स्वा ड्राइविंग वहनों के उपयोग को विनियमी करने वाला पहला देश बना है ऑप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए सो युनाइट किंग्डम बिकेम इंग्लिश में आपको ज्यादा अच्छे समझ में आया होगा यह वाला कुश्चन साथी युनाइटिट किंग्डम ने जी सेवन फोरेन मिनिस्टर्स की मिटिंग को होस्ट किया है साथी युनाइटिट किंग्डम आने वाले जो जून का महिना है इसमें जी सेवन लेडर्स की मिटिंग को भी होस्ट करेगा जी सेवन में कौन कौन से देश है लोगो यहां पर invite किया गया है यह आप याद रखेगा ठीक है question इस तरह सकता है चार option आपके पास दे दी जाए और यह पूचा जा सकता है कि निम्लिकित में से किस देश को G7 countries में invite नहीं किया गया है ठीक है तो उसमें तीन option होंगे आपके इंडिया औस्टेलिया साउथ कोरिया और चोथी कंट्रियों सकती है नियूजिलेंड ठीक है तो आपको वही मार्ग करना है उसको नहीं बुलाया गया है कि साथी फ्रेंड्स आपको यह जानना चाहिए कि इंडिया ने जो है United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland के साथ Migration and Mobility Partnership इस MOU को भी साइन किया है और साथी इंडिया और United Kingdom ने Global Innovation Partnership इस MOU पर भी साइन किया है तो question 80 बन सकता है कि इंडिया ने किस देश के साथ Global Innovation Partnership के लिए एक MOU पर साइन किया है आंसर होगा United Kingdom अच्छा फ्रेंट्स कई बार हम सोचते हैं कि United Kingdom क्या है इंग्लेंड क्या है Great Britain क्या है ब्रिटेंड क्या है तो फ्रेंड्स इसका डाउट क्लियर कर लेते हैं देखें पहली बात तो यह जान लीजिए कि Great Britain और ब्रिटेंड एक ही सब्द है ठीक है अच्छा अब देखें Great Britain में तीन कंट्रीज है Scotland, Wales और England ठीक है अब आप Scotland, Wales, England इन तीनों कंट्रीज को आपने कहा Great Britain अब इन तीनों कंट्रीज में आप Northern Ireland को भी एड़ कर लिजिए अब जब आपने इन एड़ कर लिया अब यह चार कंट्रीज मन गई इन चार कंट्रीज को मिला कर बनता है United Kingdom या फिर आप ऐसे कह सकते हैं Great Britain प्लस Northern Ireland यह है United Kingdom ठीक है तो United Kingdom में हमारा क्या हुआ Great Britain प्लस Northern Ireland और Great Britain क्या हुआ Only Scotland, Wales और England और Ireland तो दो है रिपब्लिक आफ आइलेंड है एक और एक Northern Ireland है लेकिन जो नदर आइलेंड है वो United Kingdom का पार्ट है आई ओप आपको समझ में आ गया होगा इससे भी आप देख सकते हैं Great Britain में क्या है Scotland, England और Wales अब इस Wales में Northern Ireland को अगर आप एट कर दें तो यह बन जाता है United Kingdom आगे बढ़ते हैं हाल ही में Supreme Court ने किस राज्य के Real Estate कानून को असमवेधानी गोशित किया है Options आपके सामने है और correct answer होगा Option D So West Bengal's Real Estate Law has recently been struck down by the Supreme Court देखे West Bengal Housing Industry Regulation Act 2017 यह तो है West Bengal का एक Real Estate Act ठीक है अच्छा एक है Central Government का Real Estate Regulation and Development Act जिसे रेरा भी बोलते है 2016 तो Supreme Court का कहना है कि जो यह West Bengal का Real Estate Act है यह Central Government का जो एक्ट है इसके साथ जो है काफी मिलता जुलता है और इस वज़े से Central Government के कानून के साथ इसमें विरोथ की इस्तिती पैदा हो सकती है ठीक है Friends क्योंकि देखिए हमेशा जब भी इस तरही कंडिशन आती है तो Central Government का जो एक्ट होता है जो पार्लेमेंट द्वारा पास के जाता है उसको तवज्यों दी जाती है उसको उपर रखा जाता है तो इसलिए सुप्रीम कोट ने का आए कि आगे टकरा हो सकता है इसलिए जो है ये Central Government का जो एक्ट है इसके एक अतिकरमन करने जैसा है तो इसलिए सुप्रीम कोट ने इसे असम्यदानिक बताया है West Bengal की बात करें तो CM है ममता बेनर जी, गवर्नर है जगदीब धनकर, कैपिटल है कॉलकाता West Bengal हाली में किसले चर्चा में है क्योंकि West Bengal में Water Waste को इंप्रूव करने के लिए World Bank ने 105 मिलियन US टोलर का लोन जो है देने की घोशना की है यह हमने MCQS फॉर्मेट में किया था है आपके रिविजन पर्पस के लिए बताया जा रहे है साथी 11 ग्यारवी राष्टिय संस्कृत महुत सव यह भी Friends West Bengal में मनाया गया है और Bangladies Film Festival यह कॉलकाता में मनाया गया है आगे बढ़ते हैं भारत ने गैर निवासी परद्योगी की फर्मों को भारत में करका भुकतान करने के लिए कितने करोड की राजस्वसीमा को अतुसिचित किया है ओप्शन्स आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन बी इंडिया नोटिफाइड और रेवेन्यू थ्रेशोल्ड ओफ टू करोड रुपीज फॉर नौन रेजिदेंट टेक्नलोची फर्म्स टू पेटेक्स इन इंडिया तो समझ लेते हैं इस को क्या मतलब है इंग्लिश में आपको ज्यादा अच्छे समझ में आया होगा आगे देखते हैं क्या मतलब है इसका देखें इंडिया ने एक limit लगाई है यानि एक revenue threshold लगाया है कि जो non-resident technology firms है जैसे Google है, Facebook है, Netflix है तो ये भारत ही नहीं है न ये बाहर की है तो इन companies के tax के लिए इनों ने एक भारत ने एक threshold लगाया है revenue threshold आप कह सकते हैं क्या लगाया है, कि ये जो company है, अगर इनका revenue 2 croda इस से जज़ादा का है और अगर भारत में इनके 3 lakhs से ज़्यादा users है या 3 lakhs या 3 lakhs से ज़्यादा users है तो friends इनको जो है भारत में tax देना होगा, ये इनका मतलब है, ठीक है, तो 2 croda रपीज और 3 lakh users इंडिया में साथी ये जो फ्रेंड से जो revenue threshold लगाया है तो government of India ने जो है finance will 2018-19 में एक significant economic presence इस principle की यहाँ पर चर्चा की गई थी तो ये जो revenue threshold है इसी का ये एक हिस्सा है और एक अप्रेल 2022 से ये अस्तित्व में आएगा यानि लागू होगा किस बीमा company ने महेश बाला सुब्रमाणियम को प्रबंद निदेशक यानि managing director न्यूक्त किया है options आपके सामने है और correct answer होगा option B सो कोटक महेंद्रा life insurance has appointed महेश बाला सुब्रमाणियम एज managing director और तीन साल के लिए किया गया है friends और ये किसे replace करेंगे क्योंकि जी मुरी धर ये retire हो चुके हैं तो अब इनकी जगह ये लेंगे और कोटक life insurance का headquarters मुंबई महारास्ट में है निम लिखित में से किसे central bank and supervisors network for greening financial system में सामिल किया गया है निम लिखित में से किसे central bank and supervisor network for greening financial system में सामिल किया गया है options आपके सामने है और correct answer होगा option A इसका एक member बन गया है और यह जो NGFS है यह Paris France में located है और इसको कब launch किया गया था 12 December 2017 में Paris One Planet Summit में इसको launch किया गया था तो इसमें कौन-कौन होते है central banks और supervisors जो है इसके सदस्य होते हैं और friends यह इस तरह की कोशिश करते हैं कि ज्यादा से ज्यादा आप green finance पर ध्यान दिया जाए central banks जो है वह green financing पर ध्यान दे अब यह green financing क्या होती है friends so it is an any structured financial activity that's been created to ensure a better environmental outcome यानी इस तरह के projects इस तरह के projects पर ध्यान देना जो की environment की दृष्टी से काफी सही हों काफी अच्छे हों उसमें सुधार लाने वाले हों ठीक है जैसे आप कह सकते हैं कि जो यह solar energy solar energy वाले जो plant होते हैं ठीक है wind power projects होते हैं तो इस तरह के जो projects होते हैं जो हमारे environment के लिए अच्छे होते हैं ठीक है इस तरह के और भी projects होते हैं equipment बनते हैं जो इन्वारिमेंट के लिए अच्छे होते हैं तो इस तरह के जो प्रोजेक्ट से इस तरह के जो आप कह सकते स्टार्ट अप से तो इनकी फाइनसिंग में ज्यादा ध्यान दिया जाए यह इसका मतलब है ग्रीन फाइनस का और जब रिजर्ब बैंक ऑफ इंडिया की बात हो रही है तो आप ये भी जान लीजिए इनके जो इस्ट्रक्चर है इनके बोर्ड गा तो गवर्णर तो सक्ति का अंदास है आप सभी जानते हैं category आफ नरेंज यह डिप्टी कावणर हैं under Plम ये भी City कावणर हैं और टिब्र अबरबी शंकर जोकी हालही में बने यह भी डिप्टी कावणर उ सरकार ग्रॉपल पचीश चपूश सरसोउथ पादन लक्ष क्या है options आपके सामने है और correct answer होगा option C तो government of India ने 2026 तक जो mustard production का target रखा है ये रखा है 17 million tons और आपको बता दें कि mustard जो है ये रभी crop है HSIIDC ने किस राज्य में व्यापार और निवेश को बढ़ावा देने और सुविधा के लिए WTC के साथ एक समझोधा गापन पर हस्ताक share किये है options आपके सामने है और correct answer होगा option D So HSIIDC has signed an MOU with WTC to promote and facilitate trade and investment in हरियाना तो HSIIDC का मतलब है हरियाना State Industrial and Infrastructure Development Corporation और WTC का मतलब है World Trade Center फरिदाबाद ठीक है तो इसलिए आपर short form लिखी है अगर full form लोग ही हो दी तब तो इसका answer आपको पता ही चल जाता तो हमें इतना ही जानना है इसमें ठीक है जितना की आपको बता है हरियाना की बात करें तो CM है Manol Lal Khattar Governor है Sathya Dev Narayan R.E.A. Capital है Chandigar हरियाना से जुड़े अगर हम current affairs ही बात करें friends तो हरियाना और citizen land ने एक M.O.U. sign किया है किसलिए skill training, tourism and dairy से संबंदित जानकारी प्राथ करने के लिए साथी हरियाना government जो है जो Olympic qualifiers है हरियाना से जो Tokyo Olympic के लिए जन्होंने qualify किया है तो ताकि वो अपनी तैयारी कर सकें तो उसके लिए 5,000,000 रूपे प्रवाइट कराएगी ठीक है जो भी हरियाना से जो athletes हैं या फिर और भी जो players हैं उन सभी को हाल ही में किस PSU ने 50,000 करोड रूपे का बाजार पुंजी करन हासिल किया और बाजार पुंजी करन के मामले में शीर्स सो सबसे मुल्यवान कंपनियों की लिग में प्रवेश किया है options आपके सामने हैं और correct answer होगा option B so sale has recently regained market capitalization of rupees 50,000 करोड and entered into the league of top 100 most valued companies in terms of market capitalization तो इन्होंने market capitalization 50,000 करोड का फिर से जो है रिगेन किया है और top 100 most values companies में जगा बना ली है आपको बता दे friends की जो sale है तो भारत में इसके जो 5 large integrated steel plants है वह ये हैं एक तो भिलाई steel plant है ठीक है एक है रावरकेला steel plant फिर है दुरगापूर steel plant, वोकैरो steel plant और IISCO ये सबी जो है sale द्वारा operated है और sale की chairman है सुमा मॉंडल Mark Shelby जिन्होंने अपनी चोथी विष्व snooker championship जीती किस देश से है options आपके सामने है और correct answer होगा option D so Mark Shelby who won his fourth world snooker championship hails from United Kingdom तो friends ये एक English professional snooker player है और इन्होंने Sean Murphy को हरा कर world snooker championship चोथी बार जीती है Goldman Sachs के अनुसार fiscal year 22 में भारत की GDP विकास तर क्या रहने वाली है तो ये रहने वाली है 11.1 परसेंट तो 11.1 परसेंट रहने वाली है तो ये बोला है Goldman Sachs ने और इन्होंने एक आया कि 2021 के लिए जो इन्होंने जो estimate किया है वो 9.7 परसेंट किया है पहरे इन्होंने 10.5 परसेंट किया था ये हो रही है 2021 की और 11.1 रहने वाला है fiscal year 22 के लिए ठीक है बाक ले के अनुसार fiscal year 22 में भारत की GDP विकास तर क्या है ओप्शन साब के सामने है और correct answer होगा ओप्शन ए तो 10 परसेंट है तो फ्रेंट्स ग्लोबल ब्रोक्रेज फर्म बाक ले इन्होंने कहा है कि इंडिया की जो fiscal year 22 की GDP ग्रोथ है वो 10 परसेंट रने वाली है पहले इन्होंने 11 परसेंट कहा था साथी इन्होंने यह कहा है कि fiscal year 21 में 7.6 परसेंट रही है और इन्होंने यह कहा है कि अगर यह lockdown जून तक जो भारत में है अगर यह जो भी कर्फियू चल रहा है यह अगर जून तक extend होता है तो भारत को 38.4 billion यूएस टोलर का जो है economic laws छेलना पड़ सकता है अनुमा कॉंडा जगदीश जिनका हाली में निधन हो गया वह एक क्या थे तो फ्रेंट्स यह एक काफी जाने माने scientist रहे हैं और इनका हाली में निधन हो गया है और यह नयुदम्मा Center for Development Alternatives के डारेक्टर रहे हैं और इन्हें जो है Margaret Noble Foundation सीटल अवार्ट से भी सम्मानित किया जा चुका है श्यामला गनेश को किस देश ने order of the rising sun gold and silver rays से सम्मानित किया ओप्शन्स आपके सामने है और correct आंसरों का option B तो स्यामला गनेश री शीवड दा order of the rising sun gold and silver rays फ्रॉम जैपान तो फ्रेंट्स जो यह सामला गनेश जी है यह बैंगलूरू की एक टीचर है और जैपनीज लेंग्विज इस्कूल की एव डिरेक्टर भी रह चुकी है तो इनको जापान ने order of the rising sun gold and silver rays इस सम्मानित किया है नवीनतम ICC टेस्ट रैंकिंग के नुसार सीर्स तीन टेस्ट पल्ले बाजों में कौन सामिल नहीं है options आपके सामने है और correct answer होगा option B जान लेते हैं इसके बारे में देखिए इस न्यूज में सबसे खास ही है कि जो इंडियन विकेट के पर बैट्समेन रिशप पंथ है ये पहली बार 6th नंबर पर आए है इस ICC टेस्ट रैंकिंग में ठीक है बैट्समेन में और आपको बता दें कि विराट कोली ये 5th पोज पर है रिशप पंथ के साथ और इसी के साथ 6th पोजिशन पर नीजुलेंड के हैंडी निकोलस भी हैं साथ है आपको यह जानना चाहिए कि पहले नंबर पर हैं नीजुलेंड के कैप्टन केन विलियमसन और उनके बाद दूसे नंबर पर हैं इस्टिव स्मित तीसे नंबर पर है मार्नस लबशिन और फॉर्थ नंबर पर हैं जो रूट इंगलेंड के हैं जो रूट जी ट्वन्टी परेटन मंत्रियों की बैठक किस देश में आयोजित हुई ओप्शन आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन ए जी ट्वन्टी टूरिज्म मिनिस्टर्स मीटिंग हेल्ड इन इटली और इस मीटिंग में जो यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट फोर टूरिज्म एंड कल्चर विड इंडिपेंडेंट चार्ज परलात सिंग पतेल इन्होंने भारत की ओर से इसमें पार्टिसिपेट किया ठीक है जी ट्वन्टी टूरिज्म मिनिस् साथी आप कोई जानना चाहिए कि जी ट्वन्टी इसका गठन 26 सितमबर 1999 को हुआ था 19 कंट्री सामिल है साथी यूरोपियन यूनियन भी इसमें सामिल है कौन-कौन सी कंट्रीज है अर्जंटिना आस्ट्रेलिया ब्राजील कैनेडा चाइना जर्मनी फ्रांस इंडिया में भारत सामिल है लेकिन जी सेवन में भारत सामिल नहीं है और आगे बढ़ते हैं अच्छा फ्रेंट्स यह जो एक स्टेंडमेंट आप देख रहे हैं यह फ्रेंट्स काफी इंपोर्टन है अगर आप किसी PCS एक्जाम के तयारी करते हैं या फिर सीविल सर्विसेस की एक् पोपूलेशन की 60% है या यह सभी जो है कॉंट्रिबूट करते हैं 60% पोपूलेशन और ग्लोबल ट्रेड में इन सभी कंट्रीज का हिस्सा 75% है और ग्लोबल जीडीवी में इन सभी कंट्रीज का जो हिस्सा है यह 80% है यह आपको जानना चाहिए इटली की अगर बात करें तो यहां की चैपिटल है रोम, प्रेजिडेंट है सर्जियो मेटेरियला, ट्राइम मिरिस्टर है मारियो द्रागी, और आपको जानना चाहिए कि इटली के पास जो है जी ट्वन्टी, ट्वन्टीटीवन की प्रेसिडेंसी है ठीक है तो अगर कॉश्चन ही आए कि जी प्रोग्राम को शुरू किया है तो इसके तहत इस बात पर जोड़ दिया जा रहा है कि जो भी कोविट पेशेंट्स हैं उनको प्रोण प्रोण पोजिशन इसके बारे में बता जाए और इस पोजिशन में उनको लेटने के लिए कहा जाए यह होती है फ्रेंट्स प्रोण पोजिशन ठीक है प्रोणिंग बोलते हैं इसको तीन पिलोज यूज़ करके इस तरह से उल्टा लेड़ जाते हैं तो काफी अच्छी यह और मतलब मानी हुई है ऐसा नहीं है कि ऐसी ही बाते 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 बनाना इसमें ठीक है और उक्सिजन लेवल इसमें वाकई में जो मनुष्य है जो पेशेंट है उसका उक्सिजन लेवल वाकई में ही बढ़ जाता है ठीक है आगे बढ़ते हैं भारते रिजर बैंक लगू वित्व बैंकों को इंडिविज्वल्स और SMEs को उधार देने के लिए कितनी राची परदान करेगा options आपके सामने हैं और correct answer होगा option A so rupees 10,000 crore will be provided by Reserve Bank of India to small finance banks to lend individuals and SMEs जानते हैं friends इसके बारे में काफी अच्छा question है अच्छा साथ ही आप यह जानेगा कि कल हमने एक video upload किया है शायद उसका notification आप लोगों तक नहीं गया होगा उसमें क्या है कि Reserve Bank of India ने 50,000 crores तो इतने रुपे की एक यह term liquidity facility जो है open की है किसके लिए banks के लिए यानि 50,000 crore रुपे तक का money banks को provide कराएगी Reserve Bank of India किसलिए ताकि banks जो है उन लोगों को दे सके जो की health infrastructure बनाना चाहते है जैसी कि कोई अगर hospitals बनाना चाहता है ठीक है वैक्सीन से अगर किसी तरह का fund चाहिए तो friends यह काफी important है video तो उसको आप जरूर देख लिजेगा कली upload की गई है क्योंकि इसमें कई तरह की चीज़े बताई गई है तो priority sector loans क्या होते हैं यह इसमें बताई है ठीक है हमने और cash reserve ratio बताई है statutory liquidity ratio यह आपको बताई गया है तो यह सभी term इस video में हमने आपको बताई है तो उस video का आप जरूर देख लिजेगा तो खेर इस question की बात करते हैं कि क्या है यह question देखिए reserve bank of India जो small finance banks है इनको 10,000 crore रुपे provide कराएगी तीन साल तक के लिए ठीक है मतलब maturity period क्या रहेगा इसका तीन साल तक के लिए अच्छा क्यू प्रवाइड कराएगी ताकि जो small finance bank है यह individuals और small and medium enterprises को loan प्रवाइड करा सके ठीक है आई होब आपको यह बात समझ में आ गई होगी आगे देखते हैं the facility will be available up to March 31st 2022 तो जो small finance bank है यह 31 March 2022 तक इस loan को ले सकते हैं इस loan की जो जो समयावधी रहेगी वो रहेगी तीन साल तक की अच्छा आगे देखते हैं अब इसमें क्या कहा है Reserve Bank of India इसमें small finance bank को जो है incentivize भी करना चाता है ठीक है incentive भी देगा जो कि इनके लिए काफी अच्छी बात है कैसे देगा कि जो भी यह fund small finance bank जो भी इस तरह का loan इन लोगों को देंगे उसको priority sector lending status में रखा जाएगा priority sector lending की category में रखा जाएगा priority sector lending में कौन-कौन से आते हैं जैसे agriculture MSME और export credit education housing social infrastructure renewable energy तो इन सभी category में इसको रखा जाएगा तो अब मान लीजे जो भी bank है ठीक है वो जितना priority sector lending में जितना उसका deposit होता है तो उसका 10% ठीक है वो खर्च कर सकता है इस चीज के लिए individuals और small and medium enterprises को देने के लिए इस में से जो 10,000 क्रोड रूपे की जो RBI से यह लोग पैसा लेंगे अच्छा अब next है Central Bank would conduct special three year long term repo operation SLTROs of rupees 10,000 क्रोड at the repo rate to provide cheap liquidity to small finance banks देखिए इसका मतलब क्या हुआ यह क्या होता है फ्रेंड्स जो यह long term repo operation होता है इसका मतलब क्या होता है देखिए यह चीज जान लीजिए कि Reserve Bank of India का यह भी एक तरह का टूल है जिसके तेयत यह बैंकों को long term loan देता है देखिए रैपो रेट आपने सुना होगा ठीक है जिस रेट पर Central Bank of India यानि Reserve Bank of India या Banks को जिस interest rate पर लोन देता है उसे रैपो रेट बोलते हैं है ना लेकिन Banks क्या है यह जो है एक से 28 दिन तक के लिए short term loan लेते हैं रैपो रेट पर अच्छा अब इसका मतलब क्या है long term repo operation जैसे की नाम सीपता चल रहा है अब long term के लिए RBI इनको provide करा रहा है रैपो रेट एक साल से 3 साल तक के लिए ठीक है यह loan हो सकता है तो इसका फाइदा यह होता है कि अब banks को जो है long term fund मिल जाता है lower rates पर अच्छा और इससे क्या होता है कि जो banks हैं यह भी जो अपने borrowers हैं उनके लिए interest rate को गटा देते हैं यह इसका फाइदा रहता है आपको पता होगा कि ज maturity periods जादा होता है तो उन पर high interest rate भी लगता है ठीक है तो इसलिए अब यहां पर fix कर दिया है कि रैपो रेट पर आपको long term loan दिया जाएगा तो यहां पर जो है इनको फाइदा हो गया है आगे बढ़ते हैं वैग्यानिकों ने किस राज्य केंदर सासित परदेश में चंदर क की नई प्रजाती ही खोच की है options आपके सामने है और correct answer होगा option d तो scientist have discovered a new species of shrew in अंडमानेन निकोबार तो friends अंडमानेन निकोबार में एक dormant volcanic island है नारकॉंडम तो यहां पर इस species का पता लगाए गया है अच्छा और इस species का नाम भी जो है क्रोसीडूरा नारकोंडेमिका यह रखा गया है जो यह volcanic island है इसी के नाम पर रखा गया है बात करते हैं अंडमानेन निकोबार की तो यहां के जो लेफटनेंड कमेंडर है यह देवेंद्र कुमार जोशी है डीके जोशी केपिटल पोर्ट ब्लेर है और फ्रेंड्स आपको जानना चाहिए अंडमान आईलेंड में सेंटिनलीज पीपल पाए जाते हैं कई बार एकजाम में पुछा जा चुका है एसे सीज में और बैंकिंग में भी और इससे उपर गजाम होते उनमें पुछा जा चुका है सेंटी लिलीज यह जो ट्राइब है यह अंडमान आइलेंड में पाई जाती है अच्छा साथी यह सभी आपको जानने चाहिए नेताजी सुभाज की हंड्रेड मिलियन वर्स पुरानी हड्यों को हाली में किस राज्य में खो जा गया ओप्शन्स आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन डी सो हंड्रेड मिलियन ये ओल्ड बॉन्स ऑफ सौरोपॉर्ड डाइनोसोर्स वर रिसेंट्ली डिस्कवर्ड इन मेगालया तो मेगालय का जो वेस्ट खासी हील्ड टिस्टिक है यहां पर यह पाई गई है किसके द्वारा जोलोजिकल सर्वे ओफ इंडिया के द्वारा इस तरह कोशन में फ्रेंट्स केवल इतनी जानकारी हमारे लिए आवश्यक होती है कि कहां पर पाया गया है ठीक है बाकी का और इसकी डिटेल के लिए वो जो UPSC के एस्पिरेंट्स होते हैं उनके लिए रहता है हमारे लिए के वल इतना ही जानना जरूरी है मेगाले की बात करें तो कैपिटल है शीलोंग अच्छा ये भी आप जानेगा शीलोंग को इस्कोटलेंड ऑफ दा इस्ट बोलते हैं यह कोश भी खाई फाल्स ओमन कोट रिवर बल पकरम नेशनल पार्क नौकरेक पाइसफेर रिजर्व स्थीजू सैंक्चुरी और बागमारा सैंक्चुरी यह सभी मेगाले में है और इसमें खासकर कि एक तो बल पकरम नेशनल पार्क और नौकरेक पाइसफेर रिजर्व यह आपके सामने है और correct answer होगा option D तो आंदरप्रदेश में friends सबसे पहले पाए गया था और फिलाल जो है ये काफी चड़चा में भी है क्योंकि scientist ने काए कि इतना dangerous नहीं है ठीक है जो double mutant है बारत में जो double mutant पाए गया है वो काफी infectious है ये इतना dangerous नहीं है जानते हैं इसके बारे में अच्छा ये जो N440 के mutation है इसको AP variant यानि आंदरप्रदेश variant भी खा जाता है और इसको जो है B.1.36 variant भी खा जाता है और सबसे पहले जून 2020 में आंदरप्रदेश के इसको इसका पता लगाए गया था और अब तो ये खैर त्रिलंगाना करनाटक छत्रिजगड़ और महराष्ट में भी पाए गया है तो फ्रेंट्स ये इसलिए चर्चा में है क्योंकि जो Center for Cellular and Molecular Biology CCMB के डिरेक्टर है राकेश मिश्रा इन्हों आपको बता दें फ्रेंट्स ये दो आप जरूर याद रखना कि जो UK वेरियंट है इसका नाम है बी डॉट वन डॉट वन डॉट सेवन और जो भारत में जो डबल म्यूटेंट मिला है ना जो भारत का जो वेरियंट है यह है B.1.617 आगे बढ़ते हैं S&P Global Rating के नुसार वित्वर 2021-22 के लिए भारत की GDP व्रिद्धी का पूरवानुमान क्या है यानि कितनी रहने वाली है options आपके सामने है और correct answer होगा option B so S&P Global Ratings ने का है कि fiscal year 22 यानि 2021 के लिए जो भारत की GDP growth है वो 9.8% रहने वाली है डॉक्टर फिलिपोज मार क्राइसोस्टों जिनका हाली में निधन हो गया यह एक परसिद्ध क्या थे options आपके सामने है और correct answer होगा option D तो यह एक परसिद्ध religious leader थे जानते हैं इनके सारे में तो 103 साल की उमर में इनका हाली में निधन हो गया है और प्रदार मंत्री नरेंदर मोदी ने भी इनके निधन पर शोक वक्त किया है तो इनको जो है क्राइसोस्टोम थिरुमेनी और वल्या थिरुमेनी नाम से भी जाना जाता था और यह जो है मलंकरा मार्थोमा सीरियन चर्ज जो की केरल में है इसमें बिशप थे और इनको 2018 में पद्मभूशन से भी सम्मानित किया जा चुका है तो यह point आपके लिए खाफी important है ठीक है इस तरह से पूछ सकते हैं कि इनको किस सम्मान से सम्मानित किया जा चुका था तो आंसर होगा पद्मभूशन आगे बढ़ते हैं चोधरी अजीत सिंग जिनका हाली में निदन हो गया किस राजनितिक दल के अध्यक्षते ओप्शन आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ओप्शन ए सो चोधरी अजीत सिंग हूप पास्टव रिसेंटली वास प्रेजिडेंट ओफ आर एल डी आर एल डी का मतलब है रास्टिय लोक दल तो इसके यह अध्यक्षते और यूनियन मिस्टर भी यह पहले रह चुके हैं तो कोविड-19 के कारण इनका निदन हो गया है इनके बारे अगरिकल्चन मिनिस्टर के रूप में भी यह कारे कर चुके हैं विष्व चर चुके हैं और विष्व एथलेटिक्स तीवस गिस दिन मनाया जाता है और आपको बता दे कि world athletics जिसका headquarters मोनेको में है यही इसकी governing body है जो कि athletics की जितने भी events है इनको जो है monitor करती है आज के assignment questions तीस्ता river flows through which two Indian states which two states celebrate their statehood day on 1st of May which country declared the end of the 12th Ebola outbreak world after day is observed every year on 1st Sunday of which month which bank has emerged as the top arranger of corporate bond deals in 2020-2021 तो 5 questions के answer आप हमें comment box में बताईएगा और अगर आपको एक question का answer भी आता है तो वो भी आप friends हमें comment box में जरूर से बताईएगा और साथ में आप सभी current affairs funda को telegram पर भी जोगने कर सकते हैं यहाँ पर regular video updates और current quizzes हम आप सभी के लिए डालते हैं साथ ही discussion group में आप किसी भी question का solution पा सकते हैं दोस्तों यहाँ पर current affairs की playlist दी गई है इसको आप जरूर देखें अपने दोस्तों के साथ share करें लाइक करें और comment करके हमें यह जुरूर बताइएगा कि यह वाइडियो आपको कैसी लगी thank you guys